Hello dear students, welcome back to IFAS DU 2020 के PAPER DISCUSSION में ऑर्गेनिक सेक्शन में आपका स्वागत है। आज हम ऑर्गेनिक के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो आपके DU के 2020 के एग्जाम में आए हुए थे। कब आए थे? DU के 2020 के एग्जाम में, ठीक है। तो आज हम ये क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। जल्दी से आपको क्या करना है, लिंक आपकी शेयर करनी है आपके फ्रेंड्स के साथ, व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम चैनल्स में, सारी जगहों पे फैला देना है। जल्दी से आपको लिंक शेयर करनी है। देखो आज हम DU 2020 का PAPER DISCUSSION करने वाले हैं। ये जो नंबरिंग की हुई है, ये नंबरिंग आपके पेपर के हिसाब से, जो आपका पेपर आउट हुआ है उसमें दिया हुआ है उसके हिसाब से दी हुई है। और यहाँ पे जो दिए होंगे ये आपके आंसर्स होंगे, ठीक है। आंसर इसलिए लिखिए कि कुछ क्वेश्चंस में क्या है, कोई आंसर दिए हुए उन्होंने वो गलत है, तो वो जस्टिफाई करने के लिए यहाँ पे आंसर ज़रूरी होने चाहिए, उन्होंने जो दिया है वो आंसर्स होने चाहिए, ठीक है। देखते हैं, देखो क्या है आज क्या स्टार्ट करने वाले हम। तो देखो वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, जो हमने मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस का जो सेशन था अपना, हमने DU से पहले मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस का सेशन करवाया था, उसमें आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस आए हुए थे। उसमें से आपके मैक्सिमम क्वेश्चन क्या थे, आए हुए थे, उसमें से आपके पेपर में क्वेश्चंस आए हुए थे। तो जो जिन्होंने वो सेशन किया होगा उनको 100% बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ होगा। इसीलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, बेल आइकॉन दबा के, सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल आइकॉन का बटन दबा देना है जल्दी से, ठीक है। तो देखते हैं, देखो क्वेश्चन नंबर 36 फ्रॉम योर क्वेश्चन पेपर। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है आपका कंपाउंड दिया हुआ है, H प्लस ऐड किया है। तो मैंने जनरली ट्रेंड बताता हूँ आपको, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में जब भी आप एसिड ऐड करते हो आपका कार्बोकैटायन फॉर्मेशन होता है। क्या होता है? कार्बोकैटायन फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे कैसे होगा, यहाँ पे देखो OH भी अटैक कर सकती है, अल्किन भी अटैक कर सकती है और ये ऑक्सीजन की लोन पेयर भी अटैक कर सकती है। अब यहाँ पे इसकी तो पॉसिबिलिटी है, बट इसकी पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है। क्यों? क्योंकि ये लोन पेयर यहाँ पे डिलोकलाइज कर रही है। अगर ये लोन पेयर डिलोकलाइज कर रही है तो यहाँ पे निगेटिव चार्ज बढ़ा रही है, तो यानी कार्बन पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन पेयर आ रहे हैं। अगर आप देखोगे यहाँ पे कार्बन पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन पेयर आ रहे हैं। आपका जो कंपाउंड है देखो कैसे होगा, आपके कंपाउंड में यहाँ पे OH है, यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका कार्बन डिलोकलाइज कर रहा है, ऑक्सीजन की लोन पेयर डिलोकलाइज कर रही है, और यहाँ पे आपका निगेटिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज्यादा है। अब कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, तो कार्बन फर्स्ट अटैक करेगा। क्यों? Because electronegativity of carbon, electronegativity of carbon, carbon is less than than oxygen. तो ऑक्सीजन से क्या होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, कार्बन की कम होती है, इसीलिए वो इजीली अटैक करेगा, ठीक है। तो ये इजीली अटैक करेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे H प्लस अगर ऐड करोगे जो कि इलेक्ट्रोफाइल है, तो यहाँ पे डिलोकलाइज करेगा और इस कार्बन से अटैक हो जाएगा यहाँ पे ऐसे। तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका OH, यहाँ पे ऑक्सीजन, यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे हाइड्रोजन आ जाएगा जिस पे आपने अटैक किया था। अब इसमें क्या हुआ, ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब ऑक्सीजन पे जब पॉजिटिव चार्ज आएगा, उसके अगर आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे, उसका अगर आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे तो इसमें क्या होगा, इसमें फिर आपका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पे देखो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, आप भी ड्रॉ करो आपके नोटबुक में। ये OH, ये इलेक्ट्रॉन्स मैं यहाँ घुमा रहा हूँ, तो इलेक्ट्रॉन्स अगर यहाँ घूमेंगे तो इसका मतलब यहाँ का पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रल हो जाएगा, और पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रल होने के बाद यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसका मतलब है फोर मेंबर रिंग के आउटसाइड क्या होगा, कार्बोकैटायन बनेगा। और फोर मेंबर रिंग के आउटसाइड क्या होता है, कार्बोकैटायन अगर बनता है तो रिंग एक्सपांशन करेगी। तो रिंग एक्सपांशन करने के बाद ऐसे अब यहाँ पे नया बॉन्ड फॉर्म होगा कुछ ऐसे। यहाँ पे क्या है, OH है। अब ठीक से अगर देखोगे, नंबरिंग अगर करोगे तो वन टू थ्री फोर ये फाइव, यानी कि फाइव आपकी नंबरिंग फर्स्ट, फोर से फाइव का बॉन्ड क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है। वन और फोर का बॉन्ड क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है। तो यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो रहे हैं, ध्यान से देखो, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन कहाँ जा रहे हैं, यहाँ जा रहे हैं। तो दोनों इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं तो इस कार्बन पे तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, इसलिए इस पे पॉजिटिव चार्ज लगती है, क्योंकि वहां से इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं, मूव अप हो रहे हैं। तो यहाँ से लोन पे डिलोकलाइज करेगी, यहाँ पे कीटोन फॉर्मेशन करेगी। तो आपका जो प्रोडक्ट होगा वो कैसे बनेगा देखो जरा। ये यहाँ पे आपकी फाइव मेंबर रिंग, ठीक है, ये यहाँ पे आपकी फाइव मेंबर रिंग, यहाँ पे आपकी ये फाइव मेंबर रिंग, यहाँ पे क्या हो रहा है, one one two three four five member ring forming, four और फाइव का बॉन्ड फॉर्म हुआ, वन और फोर का बॉन्ड ब्रेक हुआ। तो यहाँ पे फाइव मेंबर रिंग यानी कि वन पे क्या आया, यहाँ पे कीटोन फॉर्मेशन हुआ। तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो यही आपका क्या होगा, फाइनल प्रोडक्ट होगा। That is your option number, Raju ने बताया ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। तो देखो राजू ने क्या बताया, ऑप्शन नंबर थ्री, तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका क्या है, करेक्ट है, वेरी नाइस वेरी नाइस। तो ऑप्शन नंबर थ्री क्या है आपका, करेक्ट है। तो option number three is your correct answer. Okay, next question देखते हैं। देखो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखो 37 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा है the correct order of reactivity of para P, यानी कि प्यारा होता है यहाँ पे पी, पैरा पोजीशन पे ये जो नाइट्रो ग्रुप है इसकी ये ऑर्थो पोजीशन है, ये मेटा पोजीशन है और ये है आपकी पैरा पोजीशन। तो ये कह रहा है पैरा हेलो नाइट्रोबेंजीन, जो कंपाउंड दिया हुआ है पैरा हेलो नाइट्रोबेंजीन, उसकी रिएक्शन कर रहे हो एन ए ओ एम ई के साथ, तो आपको प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है पैरा मिथोक्सी नाइट्रोबेंजीन। ठीक है, क्या हो रहा है, para methoxy nitrobenzene. Correct order of reactivity पूछी, तो यहाँ पे रिएक्टिविटी ऑर्डर पूछी है, क्या है, क्लोरो फ्लोरो, क्लोरीन के बाद आयोडीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, ऐसे, यानी कि यहाँ पे क्लोरीन फ्लोरीन ब्रोमीन होगी, तो रिएक्शन की ऑर्डर क्या होगी। तो अब यहाँ पे ऑर्डर जो पूछी हुई है वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है इसमें। अब इसमें क्या होता है, इंपॉर्टेंट स्टेप होती है, एन ए ओ एम ई जब अटैक करता है, देखो इसका मैकेनिज्म डिस्कस करते हैं हम लोग। आपके पास कंपाउंड है ऐसे, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एन ओ टू है, एन ए ओ एम ई यानी कि ओ एम ई यहाँ पे ऐसे, N A positive plus M E negative, तो यहाँ पे ये क्या होगा, एम ई यहाँ से अटैक करेगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ आएगा। एन ओ टू ग्रुप अगर देखोगे तो कैसे होता है, एन ओ टू ग्रुप कैसे होता है, N double bond O, O negative positive, तो ये यहाँ से यहाँ आएगा, ये यहाँ से यहाँ आएगा और यहाँ पे निगेटिव चार्ज बनाएगा। तो अगर फर्स्ट स्टेप देखोगे तो कैसे होगा, N double bond O negative, O negative positive, ये डबल बॉन्ड यहाँ, ये डबल बॉन्ड यहाँ, ये एक्स ग्रुप यहाँ पे, ये ओ एम ई यहाँ पे। तो ये जो फर्स्ट स्टेप होती है उसमें अगर आप ठीक से ऑब्जर्व कर रहे होंगे तो ये आपका क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड है, ये आपका क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड है, ये आपका क्या है, ये आपका नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है। तो aromatic to non aromatic compound जा रहा है, इसका मतलब अनस्टेबिलिटी की ओर जा रहा है, यानी कि हायर एनर्जी की ओर जा रहा है। इसका मतलब ये स्टेप क्या होगी आपकी, स्लो स्टेप होगी। और स्लो स्टेप में क्या होगा आपका, rate determinance, rate determining step होगी। और रेट डिटरमाइन यहाँ पे ये होगा, यहाँ पे अगर आप रेट डिटरमाइन करोगे तो आपको समझ में आएगा, एन ए ओ एम ई जब अटैक करता है यहाँ पे तो ऐसे स्टेट बनती है। तो फर्स्ट स्टेप जो है आपकी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। सेकंड स्टेप में क्या हो रहा है, देखो ये आपका अनायन यहाँ पे डिलोकलाइज हुआ, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, और इस क्लोरीन को निकाल दिया। इसको निकालने के बाद आपका प्रोडक्ट बनेगा N O two as it is. यहाँ पे बस एक्स को लीव कर दिया है और आपका क्या प्रोडक्ट फॉर्म हुआ, ओ एम ए, यानी कि जो प्रोडक्ट आपका दिया हुआ है वही प्रोडक्ट यहाँ पे क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है, वही प्रोडक्ट यहाँ पे क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है। अब अगर देखोगे यहाँ पे लिविंग ग्रुप एबिलिटी देखोगे यहाँ पे, तो ये सेकंड स्टेप में लिविंग ग्रुप आ रहा है, तो ये फास्ट स्टेप है।
ये फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप में आपकी लिविंग ग्रुप एबिलिटी आ रही है, तो यहाँ पे लिविंग ग्रुप एबिलिटी अगर पूछोगे तो फ्लोरीन की, अ, आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन ही होगी, बट रेट अगर पूछोगे तो रेट क्या होगा, रेट इसमें क्या होगा, ये इस पे अटैक कर रहा है फर्स्ट स्टेप में, तो अटैक इस पे फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है और आयोडीन है। तो इस पोजीशन पे जो आपको दिया गया है यहाँ पे कंपाउंड, यहाँ पे NO2 दिया है, यहाँ पे X की जगह पे अगर फ्लोरीन होता है, X की जगह पे अगर क्लोरीन होता है, X की जगह पे अगर ब्रोमीन होता है, X की जगह पे अगर आयोडीन होता है, ब्रोमीन और उसके बाद अगर आयोडीन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, अगर फ्लोरीन अगर होगा, कोई भी न्यूक्लियोफाइल आने वाला है, अटैक करने वाला है, तो यहाँ पे अगर फ्लोरीन अगर होगा तो फर्स्ट स्टेप आपकी स्लो स्टेप है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, तो आपका न्यूक्लियोफाइल जब अटैक करेगा तो वो क्या देखेगा, फर्स्ट आपका NO2, NO2, NO2 सब में कॉमन है, तो वो क्या देखेगा, अब वो देखेगा यहाँ पे कितना पॉजिटिव चार्ज है, डेल्टा पॉजिटिव। और डेल्टा पॉजिटिव कैसे बढ़ेगा, डेल्टा पॉजिटिव आपका तब बढ़ेगा जब यहाँ पे मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव ग्रुप क्या होगा, अटैच होगा। तो यहाँ पे डेल्टा पॉजिटिव ज़्यादा होने की वजह से उसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा होती है, और रिएक्टिविटी ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, तो इसकी ऑर्डर आ जाएगी ये, तो इसकी ऑर्डर आ जाएगी आपकी ये, तो यही आपकी क्या होगी, ऑर्डर होगी। और आपका क्या होगा, fluorine, chlorine, bromine, then iodine, ऐसे आपकी ऑर्डर आएगी। तो ये न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की ऑर्डर है, न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की ऑर्डर होगी आपकी ये। फ्लोरीन, फ्लोरोबेंजीन क्या होगा, सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा। नेक्स्ट देखते देखो क्वेश्चन नंबर 38, what is the relation between two structures above, जो दिया है शोन बिलो। ये यहाँ देखो 1 2 3, यहाँ पे देखो 1 2 3 4, इन दोनों का अगर रिलेशन देखने जाओगे तो अगर ये दो टाइप्स के आइसोमर्स होते हैं, आइसोमर्स को हम दो टाइप्स में क्लासीफाई करते हैं, एक होता है कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर, एक होता है स्टीरियो आइसोमर्स, जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है, सेम होता है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम। तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अगर सेम है आपका, आपके कंपाउंड में अगर मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर क्या होगा, इससे different atom to atom connectivity होगी, different atom to atom connectivity, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, atom to atom connectivity same होगी, एटम टू एटम कनेक्टिविटी क्या होगी, connectivity same, connectivity atom to atom connectivity same.
is same but different in orientation, but different in orientation, यानी क्या होगा उसका थ्री डी स्पेस में उसका ओरिएंटेशन डिफरेंट होगा। तो कंस्टिट्यूशनल आइसोमर्स क्या होते हैं, अगर आप स्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं आपके, अगर आपका कंपाउंड ये है तो इसमें C H three C H three है तो ये ओ एच है और हाइड्रोजन है, और इसमें अगर आपका कंपाउंड ये है हाइड्रोजन आपका अबो है और नीचे बिलो में सी एच थ्री। अब अगर आप देखोगे ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन यहाँ पे इंडिकेट किया गया है, ये कार्बन, ये कार्बन में एटम के कनेक्टिविटी सेम है, ये अबो है ये बिलो है, ये अबो है ये बिलो है, बात ठीक है, but atom to atom connectivity क्या है, सेम है, इस कार्बन को ये अटैच है, इस कार्बन को अटैच है। तो ऐसे आइसोमर्स को हम स्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं, जो atom to atom connectivity different होती है। जैसे कि यहाँ पे अगर देखोगे तो इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, C three H H C C eleven eleven six seven eight H eight O, इसका formula C three H eight O. अगर आप देखोगे दूसरा कंपाउंड तो C H three C H two O H, ये अगर देखते हो C H three C H two, ये दोनों में ये वन टू थ्री, अगर आप देखते हो इसमें थ्री में थ्री का अगर फॉर्मूला देखोगे आप तो थ्री का फॉर्मूला क्या है, C three C H two O H, sorry यहाँ पे सी एच टू ओ एच है। तो यहाँ पे देखो सी थ्री एच कितने हुए, four seven eight, eight oxygen one, तो आपका मॉलिकुलर फॉर्मूला अगर देखोगे दोनों का मॉलिकुलर फॉर्मूला क्या है, सेम है, दोनों का मॉलिकुलर फॉर्मूला सेम है। यहाँ पे दोनों केसेस में मॉलिकुलर फॉर्मूला क्या है, सेम है, दोनों केसेस में मॉलिकुलर फॉर्मूला सेम है, बट कनेक्टिविटी देखो यहाँ पे one two three, सेकेंड नंबर के कार्बन पे क्या है, ऑक्सीजन अटैच है, one two three, first number पे कार्बन, थर्ड नंबर के कार्बन पे क्या है, ऑक्सीजन अटैच है। यहाँ पे अगर देखते हो one two three, fourth number के कार्बन पे क्या है, क्लोरीन अटैच है। यहाँ पे वन वन, यहाँ से देखो one two three, third number के कार्बन के क्या है, क्लोरीन अटैच है। तो मॉलिकुलर फॉर्मूला सेम है but different atom to atom connectivity है, तो इसीलिए वन एंड थ्री क्या होंगे आपके, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स होंगे। क्या होंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स। इसीलिए ये भी क्या होंगे आपके, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर होंगे, क्योंकि मॉलिकुलर फॉर्मूला ये देखो six member, six member, methyl chlorine, methyl chlorine, molecular formula same है but different atom to atom connectivity है, इसका मतलब ये कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स है यहाँ पे, ठीक है। इसीलिए आपका करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट, स्टीरियो आइसोमर कैंसिल हो गया।
Different driving of same conformation, तो ये भी गलत है, सेम कन्फॉर्मेशन नहीं है, conformation of the same compound, conformation तो बिल्कुल नहीं है, कनेक्टिविटी डिफरेंट है। ये दोनों क्या है, स्टीरियो आइसोमर्स के टाइप है, तो ये अगर गलत हो गया तो ये दोनों तो आराम से गलत हो गए, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर था answer number first. Next question देखो क्या है, सर पेपर का पीडीएफ मिल सकता है क्या? हाँ जी बिल्कुल मिलेगा PDF. Exactly Akshay Kumar, very nice, connectivity different, constitutional isomers. Sir can you please tell about IIT JAM chemistry? हाँ जी बताएंगे, IIT JAM Chemistry के बारे में बताएंगे। IIT JAM Chemistry आपकी M.Sc Entrance होती है, वो आईआईटी में एडमिशन अगर आपको लेना होगा तो उसके लिए वो एंट्रेंस होती है, ठीक है। उसके लिए डिटेल वीडियो हमने बना रखा है, आप वेबसाइट पे जा विजिट कर सकते हो, यूट्यूब चैनल में जाके, वेबसाइट पे जाके भी कर सकते हो। वेबसाइट पे कहाँ जाओगे, W W W dot I F S online dot com पे। The number of possible stereoisomers obtained in the following reaction is, तो देखो इसमें फॉलोइंग रिएक्शन में कितने स्टीरियो आइसोमर्स ऑब्जर्व होंगे। तो देखो फर्स्ट आपका कंपाउंड है ये ओ थ्री एंड जिंक दिया हुआ है, तो this is the reductive condition for ozonolysis. Ozonolysis, ये ओजोनोलिसिस क्या करता है, ओजोनोलिसिस बॉन्ड ब्रेक करता है। तो यहाँ पे बॉन्ड, ये बॉन्ड ब्रेक होगा क्या, तो ये बॉन्ड बिल्कुल ब्रेक नहीं होगा। तो यहाँ पे ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखाएगा ऐसे, फर्स्ट ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखाएगा ऐसे, फर्स्ट ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखाएगा ऐसे। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपका कंपाउंड ऐसे, इसमें ओ थ्री करोगे तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे, यहाँ पे मिथाइल दे रखा है, तो ये बॉन्ड ब्रेक होने के बाद क्या बनेगा, C H O C H O, यानी कि अल्डिहाइड अल्डिहाइड, ओजोनोलिसिस में अल्डिहाइड अल्डिहाइड फॉर्मेशन होता है ना, वही, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे मिथाइल एज इट इज, यहाँ पे क्या होगा, C double bond O H, C double bond O H. अब यहाँ पे ये कंपाउंड दे रखा है, excess of phenyl magnesium bromide दिया है with H three O plus, excess of phenyl magnesium bromide दिया with excess of H three O plus, तो ये इस पर अटैक करेगा, ओ माइनस बनाएगा, दूसरा आएगा, दूसरा इस पर अटैक करेगा, ओ माइनस बनाएगा। तो इसमें अगर आप प्रोडक्ट देखते हो तो कैसे बनेंगे, तो इसमें प्रोडक्ट आपके कैसे फॉर्म होंगे देखो ज़रा, पी एच हाइड्रोजन है यहाँ पे, O H P H hydrogen है यहाँ पे, ठीक है, अल्डिहाइड था ना तो ये हाइड्रोजन थे यहाँ पे। यहाँ पे क्या हुआ, ये स्टीरियो सेंटर फॉर्म हो रहा है, ये स्टीरियो सेंटर फॉर्म हो रहा है, यहाँ पे मिथाइल है। अब अगर आप ठीक से ध्यान दोगे तो इसमें आपको समझ में आएगा कि कायरल सेंटर यानी कि असिमेट्रिक सेंटर वन टू टू ही दिखाई देंगे। बट अगर आप ठीक से देखते हो यहाँ पे जो बाईफिनाइल कंपाउंड जो है आपका, जो बाईफिनाइल कंपाउंड है, बाईफिनाइल कंपाउंड क्या करेगा, बाईफिनाइल कंपाउंड आपका ये ऑल्सो, ये भी क्या होता है, ऑप्टिकली एक्टिव होता है ड्यू टू रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन, तो ये भी आपका स्टीरियो आइसोमरिज्म दिखाएगा। तो यहाँ पे इसका ये one one centre one chirality is due to atropisomerism, उसे हम कहते हैं एट्रोप आइसोमेरिज्म। एंड टू कहाँ से आएंगे आपके, सेंट्रल कायरलिटी, सेंट्रल कायरलिटी। तो आपका टू रेस टू एन का फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई होगा। Two raise to three centre one plus two is equal to three centres आपका हो गए यहाँ पे, थ्री सेंटर्स आपका हो गए। तो two raise to n three centres होंगे, मतलब क्या होगा, टू रेस टू एन मतलब टू रेस टू थ्री, तो टू रेस टू थ्री क्या आता है, एट आता है, तो एट आंसर आता है। तो आपके स्टीरियो आइसोमर्स भी क्या होंगे आपके, एग्जैक्टली टोटल एट स्टीरियो आइसोमर्स होंगे। क्या होंगे, एट स्टीरियो आइसोमर्स आपके प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, एट आंसर्स हो जाएगा। इसका ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, option number third is your correct answer. तो इस कंपाउंड में आपके कितने स्टीरियो आइसोमर्स होंगे, आपके स्टीरियो आइसोमर्स होंगे एट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखो बहुत ही मजा आने वाला है अगले क्वेश्चन में, आगे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन से हम डिस्कस करने वाले हैं। Electron rich double bond break exactly sir, the ring attached to methyl also electron rich, why double bond cannot cleave in this ring, compound kept in long time do not change, change the structure. अच्छा, इसमें आपको कहना है क्या, <clears throat> ये कंपाउंड यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज करेगा, ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा, ये बॉन्ड ब्रेक करेगा, जिसमें क्या होगा, उसमें एरोमेटिक कैरेक्टर कम होगा। यहाँ पे जो बॉन्ड से ये क्या कर रहे हैं आपके एरोमेटिक सिटी में, ये बॉन्ड अगर देखोगे तो ये, ये दोनों बॉन्ड क्या कर रहे हैं, इसमें एरोमेटिक कैरेक्टर डोनेट कर रहे हैं, इसमें भी एरोमेटिक कैरेक्टर डोनेट कर रहे हैं। इस बॉन्ड में क्या होगा, एरोमेटिक कैरेक्टर कम होगा, इसीलिए वो इजीली क्लीव होगा, ठीक है, तो इसीलिए ये इजीली क्लीव होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, एट्रोप आइसोमेरिज्म, वेरी नाइस। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ आप जल्दी से। आइडेंटिफाई द प्रोडक्ट पी। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, तो सिंपल सी बात है, इस पे अटैक करेगा मिथाइल आयोडाइड पे, इस आयोडीन को निकाल देगा। तो आयोडीन को निकालने के बाद कंपाउंड क्या फॉर्म होगा, यहाँ पे nitrogen C two H five, C two H five और यहाँ पे सी एच थ्री, तो इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। <clears throat> इस पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। ओके, तो इसका आंसर आपने बताया है, ठीक है। देखते देखो क्या है। Second N A O H methanol warm दिया हुआ है, वार्म मतलब हीटिंग की हुई है यहाँ पे, स्लाइटली हीटिंग यानी कि वार्म, ठीक है। N H C O three क्या है, बेस है आपका, तो बेस क्या करेगा, कार्बोनिल के एडजस्टमेंट वाला प्रोटॉन लेगा इजीली, यहाँ पे डीलोकलाइज करेगा। ये मैकेनिज्म आपने कहीं तो पढ़ा है, याद करो कहाँ पे पढ़ा है।
ये मैकेनिज्म आपने कहीं पे तो पढ़ा हुआ होगा, कौन सी रिएक्शन है वो बताओ जल्दी से। अब ये N M E three N C H three ethyl ethyl, ये तो अच्छा लिविंग ग्रुप बन गया है। अब अच्छा लिविंग ग्रुप बन गया तो ये क्या करेगा, इनोलेट डीलोकलाइज करेगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट करेगा और इसे निकाल देगा, तो इससे प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, तो इससे प्रोडक्ट फॉर्म होगा option number three. Very good Raju, very nice, आपने जो बोला वो सही है। वो क्या है यहाँ पे, यहाँ पे आपका जो कंपाउंड है, ये जो रिएक्शन है आपने पढ़ी है, good leaving group Hofmann elimination. Okay, Hofmann elimination में भी पढ़ा होगा, और कहाँ पे पढ़ा होगा? ये जो स्टेप है ना, ये मैनिच रिएक्शन की स्टेप है, अगली स्टेप, ठीक है। मैनिच रिएक्शन में आपने पढ़ा होगा इसको, हॉफमैन एलिमिनेशन में भी पढ़ा होगा। वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ जल्दी से, चलो जल्दी से इसका आंसर बताओ। देखो इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन में क्या पूछा है, यम एंड एन पूछा हुआ है, यम एंड एन फॉर्म, यानी कि ये और ये पूछा हुआ है। आपको सबसे पहले पता होना चाहिए इसमें रिएक्शन क्या होगी। तो NaOH दिया हुआ है यहाँ पे फर्स्ट, तो यम और एन पूछा हुआ है, तो NaOH क्या करेगा, सबसे पहले इस प्रोटॉन को लेगा, बनाएगा आपका, बनाएगा आपका कंपाउंड ऐसे O माइनस, तो O माइनस क्या करेगा, डीलोकलाइज करके इस मिथाइल आयोडाइड पे अटैक कर देगा और इसे निकाल देगा ऐसे, ठीक है। तो इसमें आपका क्या फॉर्म होगा, N methyl pyridone, one of the useful compound होता है आपका एन मिथाइल पायरिडोन, ठीक है, एन मिथाइल पायरिडोन, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, ये प्रोडक्ट फॉर्म होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या है, यम कहाँ पे, यम में आपका पायरिडोन यहाँ पे, ये दोनों ऑप्शन से। अब आपको एन निकालने के लिए ये देखना होगा, तो एन जब निकालना होगा तो देखो आपके पास जो कंपाउंड दिया हुआ है आपके पास, ये OH है, ये हाइड्रोजन है। अब ये हाइड्रोजन क्या है, एसिडिक है, तो C H two N two क्या होता है, सी एन टू पे पॉजिटिव होता है, सी एच टू पे निगेटिव होता है। ये इस पे अटैक करेगा, ओ माइनस बनाएगा, तो ओ माइनस बनाने के बाद क्या होगा, ये nitrogen O minus easily C H three पे क्या करेगा, C H three N two पे इमीडिएटली इस पे अटैक कर देगा विदाउट डीलोकलाइजेशन, विदाउट डीलोकलाइजेशन इस पे अटैक करने के बाद आपका प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा ऐसे ऑक्सीजन सी एच थ्री, ठीक है। तो वो मिथाइलेशन करने के लिए इसको यूज करते हैं डाइएजोमीथेन, तो इसका प्रोडक्ट होगा ओ मिथाइल, यानी कि ये नहीं होगा, आपका ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा, करेक्ट होगा।
ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा, करेक्ट होगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या है आपका, करेक्ट है। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन था और रिपीट हुआ है, ठीक है, रिपीट हुआ है। Very nice Sangeeta, Raju, very nice. <clears throat> इसका बताओ अभी आंसर 42, क्वेश्चन नंबर 42 का जल्दी से आंसर बताओ। क्वेश्चन नंबर 42, अमृता जी कॉल कर लो, कॉल कर लो 9172266888 पे, जो नंबर आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है, चैट में दिया हुआ है, इस पे कॉल कर लो आप। देखो सेकंड आपकी रिएक्शन है, इसमें एमसीपीबीए दिया हुआ है, तो एमसीपीबीए क्या करेगा, ये क्या करता है आपका OH अगर होगा, OH होगा, NH होगा, तो आपके स्टीरियो सिलेक्टिव, तो ये स्टीरियो सिलेक्टिव इपोक्सीडेशन होता है, स्टीरियो सिलेक्टिव इपोक्सीडेशन होता है। क्या होता है, stereoselective epoxidation. Above the plane stabilize H bonding. Very nice Akshay, very nice Akshay. देखो कैसे होगा, ये आपका डबल बॉन्ड है, ये आपका हेक्सेन है, हाइड्रोक्सी हेक्सेन है। यहाँ पे एमसीपीबीए का स्ट्रक्चर कैसे होता है जरा बता दो। मेटाक्लोरो परबेंजोइक एसिड ऐसे ही कुछ होता है ऐसे। तो ये क्या करता है आपका हाइड्रोजन यहाँ, ये ऑक्सीजन यहाँ पे, ये हाइड्रोजन यहाँ पे, ये, ये आपका जो एमसीपीबीए होता है वो ट्रांजिशन स्टेट बनाता है। कैसे, ये जो OH होता है ना, ये OH, ये OH का जो हाइड्रोजन होता है ये H बॉन्डिंग दिखाता है। कैसे देखो, यहाँ पे एरोमेटिक ग्रुप लिख रहा हूं मैं, तो ये यहाँ पे क्या करता है, H यहाँ पे है, और ये जो हाइड्रोजन होता है ये इसका H बॉन्डिंग दिखाता है यहाँ पे, और H बॉन्डिंग दिखाने की वजह से ये जो ऑक्सीजन जिस साइड होता है उसी साइड क्या होता है आपका इपोक्सीडेशन हो जाता है। ये क्या होता है, उसी साइड क्या हो जाता है, epoxidation through butterfly transition state. तो बटरफ्लाई ट्रांजिशन स्टेट अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका क्या होगा यहाँ पे इपोक्सीडेशन हो जाएगा फ्रॉम अबव द प्लेन। यहाँ पे अबव द प्लेन से आपका इपोक्सीडेशन हो रहा है, तो इसको अगर आप लिखोगे तो ये कुछ ऐसे आएगा, यानी कि यही क्या होगा आपका आंसर होगा। तो सेकेंड आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। सेकेंड क्या होगा आपका, करेक्ट आंसर होगा।
भास्कर नहीं, फर्स्ट नहीं होगा बिल्कुल, फर्स्ट सेकंड क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि स्टीरियो सिलेक्टिव, सिंपल सी बात है, इसके साथ ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है तो ऐसे कौन से ग्रुप्स होंगे, अगर एस एच होता है, एन एच टू होता है तो होगा, अगर ओ सी एच थ्री आ जाता है या कोई भी ऑक्सीजन से ईस्टर अटैच हो जाता है तब भी क्या होगा आपका अपोजिट प्लेन में आपको प्रोडक्ट मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो क्या है क्वेश्चन, देखो क्या है, फोर्टीन, फोर्टी थ्री नंबर पे क्वेश्चन पूछा हुआ है आपको, फोर्टी थ्री नंबर पे क्वेश्चन पूछा हुआ है, क्या पूछा है क्वेश्चन फोर्टी थ्री नंबर पे, the intermediate form in the below reaction, तो इंटरमीडिएट पूछा हुआ है। तो देखो ऑप्शन दिए, रिएक्शन दिए, प्रोडक्ट दिए और ऑप्शन पूछे कौन सा सही होगा। Grignard reagent form dihalobenzene add to anthracene followed by nucleophilic displacement of fluorine anions to form the product. तो इसमें न्यूक्लियोफिलिक डिस्प्लेसमेंट होता है क्या? तो बिल्कुल नहीं होता। इसमें कहीं पे भी उन्होंने बेंजाइन का जिक्र नहीं किया है। जब भी आपका कंपाउंड होता है ऐसे, यहाँ पे अगर ब्रोमीन है और फ्लोरीन है तो मैग्नीशियम क्या होगा, इंसर्ट हो जाएगा इसमें, यहाँ पे इंसर्ट होगा मैग्नीशियम, क्योंकि iodine, bromine, then chlorine, then fluorine में इंसर्ट होता है। उसके बाद ये डिलोकलाइज करेगा, ऐसे इसे निकाल देगा, इसमें बेंजाइन बनाएगा, क्या बनाएगा, बेंजाइन। और जो बेंजाइन बनेगा आपके कंपाउंड में यहाँ पे ऐसे मैग्नीशियम ऐड करने से, ये बेंजाइन आपका four plus two cycloaddition reaction दिखाएगा ऐसे, और आपका ये प्रोडक्ट फॉर्म होगा। तो magnesium reduces anthracene to reactive dianion dihalobenzene, तो ये बिल्कुल गलत है जी। Grignard reagent form dihalobenzene decompose to benzyne metallates anthracene, this nucleophilic addition, तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन नहीं होती जी, ये साइक्लो एडिशन होती है। Grignard reagent form dihalobenzene decompose to benzyne, dihalobenzene से रिएक्शन करके बेंजाइन फॉर्म करेगा, डिकम्पोज होगा बेंजाइन में, which then cycloaddition to anthracene. तो ये उसके बाद ये क्या कर रहा है, four plus two cycloaddition कर रहा है, four plus two cycloaddition reaction कर रहा है और आपका एंथ्रेसिन में एडिशन रिएक्शन दिखा रहा है। तो आपका फोर्थ ऑप्शन क्या होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए। तो इसमें क्या हो रही है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन नहीं हो रही है, यहाँ पे साइक्लो एडिशन हो रही है, तो ये ऑप्शन आपका क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। तो फोर्थ नंबर का ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, तो फोर्थ नंबर का ऑप्शन क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। Benzyne then cycloaddition, very nice Akshay, very nice. Twenty October से स्टार्ट हो रही है अमृता बैच, ट्वेंटी अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है बेटा, from twenty October batch is starting from the twenty October. Next question देखो, the deficiency of H causes, deficiency of H causes, H causes generally पता नहीं होता, हमने ट्वेल्थ में पढ़ा था। अगर C vitamin, vitamin D P, vitamin C अगर डिफिशियंसी होगी तो आपकी स्करी एनीमिया कब होता है, एनीमिया कब होता है, जब आयरन की डिफिशियंसी कम होती है। जब क्या होती है, आयरन की डिफिशियंसी कम होती है। Burning eyes, skin disease, H जो होता है आपका, ये एक्चुअली ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, इनमें आपको एक्चुअली थोड़ा नॉलेज हुआ तो भी आपके क्वेश्चन हो जाते हैं, अगर नहीं हुआ तो आपको क्वेश्चन नहीं आते, थोड़ा भी नॉलेज नहीं हुआ तो। इसका जनरली एक्चुअली आंसर दिया होता है स्किन डिसीज। स्किन डिसीज में क्या होता है, विटामिन डी अगर ई एच अगर डिफिशियंसी, एच अगर डिफिशियंसी होगा आपका तो आपका स्किन डिसीज क्या होती है, हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए, हर बार एक क्वेश्चन आता है इसमें ऐसे। Polymer use in bullet proof glass, तो बुलेट प्रूफ ग्लास में कौन सा पॉलीमर यूज किया जाता है, तो बुलेट प्रूफ ग्लास में आपका जो बुलेट प्रूफ ग्लास होता है उसमें आपका लेक्सेन पॉलीमर यूज किया जाता है। उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है, उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है, नोट डाउन कर लेना, अगली बार क्वेश्चन आएगा तो काम आएगा, ठीक है। तो बुलेट प्रूफ ग्लास में आपका लेक्सेन पॉलीमर यूज किया जाता है और उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है, उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है structurally biodegradable detergent should contain. जो स्ट्रक्चरली बायोडिग्रेडेबल डिटर्जेंट्स होते हैं, स्ट्रक्चरली बायोडिग्रेडेबल डिटर्जेंट होते हैं, उसमें नॉर्मल अल्काइल चेन प्रेजेंट होती है। उसमें क्या होता है, नॉर्मल अल्काइल चेन प्रेजेंट होती है। इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन था अगेन आपका ये, इसमें कुछ मैकेनिज्म नहीं, कुछ एरोज घुमा नहीं सकते आप, आपको डायरेक्टली पता होना चाहिए कि ये ऐसे होता है। तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, दो तीन क्वेश्चंस DU में आते हैं नेचुरल प्रोडक्ट से और पॉलीमर और इन्वायरमेंट से थोड़े थोड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अपने काम का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है अपने, बताओ इसका आंसर बताओ आप पहले जल्दी से, इसका आंसर बताओ जल्दी से। चलो आपको टाइम दे रहा हूं मैं, टाइम स्टार्ट होगा आपका अभी, time start now. Very nice Akshay, very nice Akshay. Step कैसे होंगे, मैकेनिज्म कैसे होंगे वो बताओ, आंसर मत बताओ। फर्स्ट स्टेप में देखो क्या होगा, last ten seconds, eight seven six five four three two one.
देखो मैकेनिज्म देखो कैसे होगा। देखो जिन्होंने बताया सही है, first active ketone protection then Grignard reagent attack, very nice Raju, Raju very nice Raju. तो देखो क्या है, ये लोग क्या बता रहे हैं, देखो जिनको नहीं समझ में आ रहा वो लोग देखो यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे O E T A double bond O है, प्रोटेक्शन होगा फर्स्ट, इससे क्या होगा प्रोटेक्शन, तो प्रोटेक्शन एसिड कैटालाइज प्रोटेक्शन कैसे होता है, एसिड कैटालाइज प्रोटेक्शन होगा आपका कुछ ऐसे। उसके बाद फिर ईस्टर जो है इसको प्रोटेक्ट किया जाएगा फर्स्ट, ये क्या है मोर रिएक्टिव है, ये क्या है लेस रिएक्टिव है, ये मोर रिएक्टिव है लेस रिएक्टिव है। आपको क्या करनी है, रिएक्शन करनी है लेस रिएक्टिव के साथ। तो आप क्या करोगे, जो मोर रिएक्टिव है उसको पहले प्रोटेक्ट करोगे, उसके बाद फिर, उसके बाद फिर क्या होगा, ईस्टर बनेगा कुछ ऐसे, ईस्टर ये ऑलरेडी है, तो फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के टू इक्विवेलेंट यहाँ पे ऐड किए, फर्स्ट इक्विवेलेंट ऐड होने के बाद ये निकाल देगा, और निकालने के बाद क्या बनेगा, निकालने के बाद आपका कंपाउंड बनेगा कुछ ऐसे। अब यहाँ पे क्या होगा, सेकेंड इक्विवेलेंट आएगा फिनाइल, यहाँ पे अटैक करेगा, और उसके बाद फिर क्या होगा, ओ माइनस, यहाँ पे प्रोटेक्टेड एज इट इज, यहाँ पे पी एच, यहाँ पे पी एच। लास्ट स्टेप में क्या होगा, H three O plus add किया है, एच थ्री ओ प्लस क्या करेगा, यहाँ पे भी प्रोटोनेशन कर देगा और इसका भी डीप्रोटेक्शन कर देगा, तो ये deprotected by, deprotected by H three O plus, so it will form compound ketone again. यहाँ पे क्या हुआ, अल्कोहल फॉर्म हो गया है, पी एच पी एच। अब इसको पता भी नहीं चला कीटोन को, और हमारी रिएक्शन भी हो गई ईस्टर पे, हमारी रिएक्शन भी हो गई ईस्टर पे, हमारी रिएक्शन भी हो गई ईस्टर पे। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो, यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो आपको समझ में आएगा आपका सेकेंड क्या होगा, सेकेंड होगा करेक्ट आंसर। तो आपने आंसर बताया था सुगंधी, सुगंधी ने बताया था आंसर थर्ड, तो सुगंधी बेटा ये आंसर थर्ड नहीं होगा, आपका सेकेंड आंसर क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक है, ईस्टर एज इट इज नहीं रहेगा, कीटोन के साथ रिएक्शन, कीटोन के साथ रिएक्शन होगी फर्स्ट, कीटोन के साथ रिएक्शन होने के बाद क्या होगा, प्रोटेक्शन होगा, प्रोटेक्शन होने के बाद फिर आपका ईस्टर के साथ रिएक्शन होगी, तो ईस्टर के साथ रिएक्शन होने के बाद आपका फाइनल प्रोडक्ट ये मिलेगा। इसमें आपका ओवरऑल आउटपुट आपको क्या मिल रहा है, ओवरऑल आउटपुट आपको मिल रहा है कि जो less reactive more reactive group था, ये मोर रिएक्टिव कीटोन था, इसके प्रेजेंस में हमने लेस रिएक्टिव की रिएक्शन कर दी by using the application of protection and deprotection. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो क्या है।
Again very interesting question, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, अल्डोल बेसिस पे क्वेश्चन था यहाँ पे। तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट अगर देखोगे आप तो यहाँ पे दो जगहों पे आपका इनोलेट बन सकता है, या तो यहाँ पे, यहाँ पे, ये दोनों तो सेम ही है, ये ए ए टाइप है और ये बी टाइप है। तो अगर यहाँ पे अगर इनोलेट बनेगा तो कैसे बनेगा देख लेते हैं ज़रा। ओ माइनस, ये methyl, C double bond O, C H three, ये जब अटैक करेगा आपके कीटोन पे, ये जब अटैक करेगा आपके कीटोन पे तो ये यहाँ पे ओ माइनस बनाएगा, जब अटैक करेगा तो यहाँ पे वन कार्बन का ब्रिज बनेगा। ये जो ब्रिज बनेगा यहाँ से यहाँ कनेक्ट होगा, ये यहाँ से यहाँ जब कनेक्ट होगा तो वन कार्बन का ब्रिज बनेगा। तो ऐसी कोई कंडीशन है क्या जहाँ पे टू कार्बन का ब्रिज बन रहा है? ऐसी कोई कंडीशन है क्या जहाँ पे टू कार्बन का ब्रिज बनेगा? तो देखते हैं, देखो ऐसी कोई कंडीशन है क्या। तो ये बी अगर बी से अगर आप इनोलेट बनाओगे, बी कार्बन से अगर आप इनोलेट बनाओगे तो सी एच टू माइनस यहाँ पे आपका और डबल बॉन्ड ओ। तो इसको अगर मैं लिख लूँ चेयर फॉर्म में, जो जो ऑप्शंस आपको दिए हैं नॉर्बोर्नियन सिस्टम में दिए हुए हैं, तो आप क्या करेंगे उसको वैसे ही लिख लेंगे। तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, ऐसे लिख रहा हूँ, देखो ये आपका ऐसे, ये आपका ऐसे। अब यहाँ पे क्या है आपका ऐसे, यहाँ पे क्या है ओ एच है, यहाँ पे कीटोन है, और यहाँ पे इस कार्बन पे देखो नंबरिंग कर रहा हूँ, समझने के लिए नंबरिंग कर रहा हूँ, देखो टेंशन लेने की जरूरत नहीं नॉर्बोर्नियन में। देखो one two three four five six, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। ये क्या है आपके ब्रिज पे, तो ये मैंने यहाँ पे फाइव सिक्स ब्रिज पे लिख दिए है। वन टू थ्री, तो यहाँ पे सी एच थ्री है क्या? हाँ जी सी एच थ्री है और आपका कीटोन ग्रुप है, तो सी एच टू माइनस जो इनोलेट है वो यहाँ पे अटैक करेगा, ओपन हो जाएगा। इसका मतलब आपका प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, ऐसे, ये आपका ओ एच बनेगा, ये सी एच थ्री आपका यहाँ पे रहेगा। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ये गलत होगा, ये गलत होगा। उन्होंने आंसर दे रखा है सेकंड, ठीक है, उन्होंने आंसर दे रखा है, ये क्या दे रखा है उन्होंने आंसर, उन्होंने गलत दे रखा है आंसर। DU के आपके पेपर में DU का सेकंड आंसर गलत है, थर्ड आंसर आपका सही है, आप चैलेंज कर सकते हो, ठीक है, आप चैलेंज कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो क्या है। The most stable resonating structure of the following compound is, तो यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पूछा है तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप अगर ड्रॉ करोगे तो ऐसे कुछ आएगा, और ये आपका N triple bond N, positive charge यहाँ पे, निगेटिव चार्ज यहाँ पे। अब अगर आप इस स्ट्रक्चर को अगर देखोगे तो आपको समझ में आएगा ये जो कंपाउंड है ये आपका एरोमेटिक कंपाउंड है। ये जो कंपाउंड है आपका ये क्या है, two pi electron, two pi electron, two pi electron, six pi electron species है, कॉन्जुगेटेड साइक्लिक प्लेनर है। आपका कंपाउंड क्या होगा, एरोमेटिक होगा। तो ये अनायन क्या होगा, सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। ऐसे अनायन देख लो, ये तो एंटी एरोमेटिक बन रहा है, ये गलत।
ये यहाँ पे डिलोकलाइज अगर करेगा तो ये सही रहेगा। नाइट्रोजन पे दो दो निगेटिव चार्ज नहीं रहेंगे, एक निगेटिव एक पॉजिटिव चार्ज वाला क्या रहेगा, स्टेबल रहेगा। That is your option number third, option number third. Very good, very good Suganthi, option number third is your correct answer. Okay, option number third is your correct answer again. Next question देखो, कौन सी रिएक्शन है जरा बता दो। ये जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी रिएक्शन है जरा बताओ, कौन सी रिएक्शन है बताओ जरा आप। क्या होगा सबसे पहले नाइट्रोजन की लोन पेयर अटैक करेगी मिथाइल पे, फर्स्ट बनेगा आपका कंपाउंड ऐसे। दूसरी लोन पेयर अटैक करेगी अगेन मिथाइल पे, एक्सेस में दिया हुआ है तो मिथाइलेशन हो जाएगा, आपका प्रोडक्ट बनेगा ये फोर्थ नंबर। उसके बाद एच जी टू ओ दिया हुआ है, H G two O condition कब यूज होती है, H G two O condition कब यूज होती है, ये बनेगा। उसके बाद एच जी टू ओ दिया हुआ है, very nice. H G two O condition कब यूज होती है, H G two O, H G two O को अगर आप देखते हो यहाँ पे एच टू ओ अगर ऐड करते हो इसमें, तो इसमें एच जी ओ एच फॉर्म हो जाता है प्लस एच जी ओ फॉर्म हो जाता है, ठीक है। तो एच जी ओ एच क्या होता है आपका सुपर बेस होता है, जो आपका बेस होता है वो इजीली आपसे प्रोटॉन लेगा, ओ एच माइनस यहाँ से हाइड्रोजन लेगा, इसकी कंडीशन यही होती है, ये इसको निकालेगा यहाँ से और इसको ये निकाल देगा, तो इसमें क्या होगा, डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। अगेन आपका मिथाइल आयोडाइड आएगा, मिथाइल आयोडाइड आएगा यहाँ पे, आपके नाइट्रोजन के लोन पर इस पर अटैक करेगी और आपका again quaternium ammonium ion form हो जाएगा, मिथाइल मिथाइल मिथाइल, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा, O H माइनस अगेन अटैक करेगा यहाँ पे, इसको निकालेगा, इसको निकाल देगा, तो इससे आपका प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा कुछ ऐसे। हाँ देख लो जरा यहाँ पे प्रोडक्ट कैसे फॉर्म होगा ऐसे, तो यही क्या होगा आपका फाइनल प्रोडक्ट होगा। That is your option number second, जो आपने बताया वो क्या है, सही आंसर है। Second is your correct answer. उन्होंने क्या दिया है answer, second is correct answer, उन्होंने भी सेकेंड आंसर ही दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो, identify the major product of the following reaction, इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताओ। देखो इसका आंसर कैसे होगा, एच बी आर है आपका, तो एच प्लस अगर ऐड करोगे आपके कंपाउंड में तो यहाँ पे बी आर है, तो ये हाइड्रोजन लेगा, हाइड्रोजन लेने के बाद क्या होगा, यहाँ पे भी कटायन बन सकता है प्लस यहाँ पे भी कटायन बन सकता है।
तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से अगर हाइड्रोजन लेगा तो यह कटायन बनेगा, यहाँ से अगर हाइड्रोजन लेगा तो ये कटायन बनेगा। ओके, अब यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे ये जो ब्रोमीन है ये इस पर अटैक कर सकता है इजीली। तो ब्रोमीन अगर इस पर अटैक करेगा इजीली तो इसमें क्या होगा, देखो ज़रा, ये कटायन स्टेबलाइज भी होगा आपका, यहाँ पे कुछ हो ही नहीं सकता, तो यहाँ पे कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, तो ये स्टेप फॉर्मेशन नहीं होगी, तो बी आर माइनस आएगा। अब ये अगर अबो द प्लेन होगा या बिलो द प्लेन होगा, इसकी पॉसिबिलिटी है कि दोनों साइड हो, ठीक है, ये दोनों साइड हो सकता है। अगर ये अबो द प्लेन होगा तो बी आर माइनस जो आएगा ये बिलो से अटैक करेगा, अगर ये बिलो द प्लेन होगा तो बी आर माइनस जो आएगा आपका ये कहाँ से अटैक करेगा, ये अटैक करेगा अबो से। तो इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें आपका कंपाउंड फॉर्म होगा कुछ ऐसे, बी आर, ये बी आर प्लस इसमें अगर देखोगे तो इसमें आपका कंपाउंड कैसे फॉर्म होगा, इसमें आपका कंपाउंड फॉर्म होगा कुछ ऐसे, ये बी आर होगा और ये बी आर होगा। दोनों अगर देखोगे तो दोनों ट्रांस है, वन टू ट्रांस है, तो यहाँ पे प्रोडक्ट वन टू ट्रांस सिर्फ एक दिया हुआ है, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या होगा आपका, करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड क्या होगा आपका, करेक्ट आंसर होगा। इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर सेकंड क्या है, करेक्ट आंसर है। उन्होंने भी आंसर क्या दिया है, option number second is your correct answer. ठीक है, तो इस मैकेनिज्म से आपको option number second correct option मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो, which of the following compounds do not have all carbon carbon of same bond length. इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कौन से कंपाउंड है जिसमें carbon carbon bond same length नहीं होगा। तो आंसर दे रखा है इन्होंने फोर्थ, तो ये आंसर बिल्कुल गलत है, इन्होंने ये फोर्थ आंसर दे रखा है। ये जो कंपाउंड होता है ये डिलोकलाइज करता है यहाँ पे अनायन सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन के साथ, तो ये एरोमेटिक कंपाउंड होता है, ये साइक्लिक कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट करता है हमेशा, तो सबकी बॉन्ड लेंथ तो सेम होगी, यहाँ पे भी सबकी बॉन्ड लेंथ सेम होगी और यहाँ पे भी, ये भी एरोमेटिक है और ये कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, ये भी एरोमेटिक है। देखोगे तो सारे एरोमेटिक है, देखोगे तो सारे एरोमेटिक है, बट एरोमेटिक कंपाउंड में जनरली क्या होता है, बॉन्ड लेंथ सेम होती है, बट नेप्थेलिन जो होता है, इसे नेप्थेलिन कहते हैं, इसमें क्या होता है आपका ए टाइप का बॉन्ड होता है ये, और ये जो होता है ये बी टाइप का बॉन्ड होता है। इन दोनों की बॉन्ड एंगल क्या, बॉन्ड लेंथ क्या होती है, सेम नहीं होती। ठीक है, तो इन दोनों की बॉन्ड लेंथ सेम नहीं होती, इसलिए करेक्ट आंसर क्या होगा, question second, option number second. तो ये आपका चैलेंजेबल क्वेश्चन है, इसको आप चैलेंज कर सकते हो इजीली, कैरिसनबर्ग में आपको इजीली रेफरेंस मिल जाएगा।
Next, the pericyclic reaction involve in the following steps of the following reaction sequence. तो देखो ये जो पेरिसाइक्लिक रिएक्शन इन्वॉल्व हो रही है वन टू थ्री वन टू, ये ऑक्सीजन यहाँ पे आ रहा है, ये डबल बॉन्ड यहाँ पे आ रहा है, ये यहाँ पे डिलोकलाइज हो जा रहा है, यानी कि टू थ्री, ये वन वन जो बॉन्ड ब्रेक हो रहा है वन टू वन टू थ्री, तो ये क्या हो रहा है टू थ्री, यहाँ पे क्या हो रहा है two three two three sigmatropic rearrangement है, टू थ्री सिग्माट्रोपिक रीअरेंजमेंट है। तो आपका जो कंपाउंड फॉर्मेशन होगा वो कैसे होगा, ये ऑक्सीजन, ये सल्फर, ये पी एच थ्री। अब उसके बाद P P O E T thrice क्या करेगा, इस पर अटैक करेगा सल्फर पे और ये इसे ओ एच बना लेगा, तो ये आपका कंपाउंड फॉर्म होगा। तो आपको जो आंसर पूछा हुआ है क्वेश्चन में जो पूछा हुआ है वो है आपका टू थ्री सिग्माट्रोपिक शिफ्ट। तो आपका आंसर तो आपको फर्स्ट स्टेप में ही मिल रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, टू थ्री सिग्माट्रोपिक रिएक्शन हो रही है। क्या हो रही है, टू थ्री सिग्माट्रोपिक रिएक्शन। जो बॉन्ड ब्रेक होता है ये बॉन्ड वहां से काउंटिंग स्टार्ट करना, वन टू, यहाँ पे वन टू और थ्री, इसमें रिएक्शन हो रही है, ये ऐसे आ रहा है, ये ऐसे आ रहा है, ये निकल जा रहा है यहाँ से। तो यहाँ पे टू थ्री सिग्माट्रोपिक रीअरेंजमेंट हो रही है और आपका प्रोडक्ट जो फॉर्म होगा वो कुछ ऐसे होगा। लास्ट में जो स्टेप होगी वो कुछ ऐसे होगी, इसमें ओ एच आ जाएगा और ये इसमें इन्वॉल्व क्या हो रहा है, two three sigmatropic rearrangement. That is your option number fourth. Very nice, सब लोगों ने आंसर सही दिया है, सारे लोगों ने आंसर बहुत अच्छे से दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो, ऑप्टिकली प्योर आइसोमर ए, आपका ये जो ए आइसोमर है यहाँ पे, उसके बाद बी, ये बी है यहाँ पे। The correct statement of the following is, N A N three के साथ रिएक्शन कर रहे हो ए और बी के साथ, तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या होगा आगे से। तो यहाँ पे देखो A gives optically pure D, तो ए आपको डी देगा। तो एक्चुअली अगर देखोगे ए की रिएक्शन अगर आप करोगे एन ए एन थ्री के केस में, यहाँ पे एन जी पी का मामला इन्वॉल्व होता है, एन एम ई टू, आपके नाइट्रोजन के पास क्या है, लोन पेयर है, तो ये बैक साइड से अटैक करेगा यहाँ पे और आपका प्रोडक्ट फॉर्म करेगा कुछ ऐसे, एम ई थ्री पॉजिटिव, ठीक है। तो ये इसको ऐसे अटैक करेगा। अब N A N three add किया है तो N A N three क्या करेगा, N A N three N three minus क्या करेगा, दोनों साइड से अटैक कर सकता है, यहाँ से भी करेगा, एन थ्री माइनस इसके बैक साइड से भी करेगा। तो यहाँ पे दो प्रोडक्ट फॉर्म हो सकते हैं। फर्स्ट प्रोडक्ट फॉर्म होगा आपका कुछ ऐसे, N M E two plus second product form होगा कुछ ऐसे, N M E two N three. <coughs> तो इसमें क्या मिलेगा, रेसिमिक मिक्सचर्स मिलेंगे। इसमें क्या होगा आपका, रेसिमिक मिक्सचर फॉर्म होगा, ठीक है। तो ए के साथ अगर एन ए एन थ्री के रिएक्शन करोगे तो आपको रेसिमिक मिक्सचर ऑफ सी मिलेगा, यानी कि इन दोनों का मिक्सचर मिलेगा। इसके दो मिक्सचर कौन से, ये है, तो इसके अगर रिएक्शन करोगे आप ए की तो आपको रेसिमिक मिक्सचर मिलेगा। तो ऑप्टिकली प्योर डी तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, ऑप्टिकली प्योर डी बिल्कुल नहीं मिलेगा, ये तो नहीं मिल रहा है ना आपको। अब प्रोडक्ट तो ऐसे मिल रहे हैं तो ये तो बिल्कुल नहीं मिल रहा है, तो ये दो ऑप्शन कट हो गए। A give optically pure C, तो ये ऑप्टिकली प्योर तो सी प्योर भी नहीं मिल रहा है, इसका मतलब क्या है, ए रेसिमिक मिक्सचर दे रहा है सी का, ये दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं, इसका मतलब आपको रेसिमिक मिक्सचर फॉर्मेशन हो रहा है। रेसिमिक मिक्सचर MSc Entrance के लिए कौन से बुक प्रिफर करें, तो आपको यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएगा जी, उस पर बुक बना, बुक पे वीडियो बना रखा है हमने already. Reference books for IIT JAM Chemistry मैंने वीडियो बना के रखे हैं, इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक फिजिकल के लिए, आप देख सकते हो जाके, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये रेसिमिक मिक्सचर फॉर्म हो रहा है, तो इसीलिए वजह से आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ये तीनों ऑप्शन कैंसिल हो जाएंगे। अब ये क्या बोल रहा है, B gives optically pure C, तो बी क्या करेगा, ऑप्टिकली प्योर सी कैसे देगा देखते हैं जरा। तो बी का स्ट्रक्चर क्या है, ब्रोमीन है यहाँ पे, यहाँ पे एन एम ई टू है ऐसे। अब यहाँ पे क्या होगा, एन ए एन थ्री यानी कि एन थ्री माइनस अटैक करेगा इसके बैक साइड से डायरेक्टली यहाँ पे, क्यों इसमें एनजीपी नहीं होगी क्योंकि दोनों क्या है सेम साइड है, इसमें एनजीपी नहीं होगी, तो आपको ऑप्टिकली प्योर यानी कि ये प्रोडक्ट मिलेगा। That is your option number C, that is your compound number C. तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, ऑप्टिकली प्योर कंपाउंड मिलेगा बी से आपको सी, तो option number second absolutely correct है, ठीक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था आपको पूछा हुआ, ऑप्शन नंबर सेकंड एब्सोल्युटली क्या है, करेक्ट है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या है, करेक्ट है, सेकंड क्या है, करेक्ट है। उसमें N A N O two H two S O four, generally आपने सुना होगा N A N O two, N A N O two plus H C L सुना होगा, तो इससे हम क्या बनाते थे, एच एन ओ टू बनाते थे और उसके बाद फिर एन ओ बनाते थे। इससे क्या करते थे, एन ओ बना के इसमें फिर आगे कौन सी रिएक्शन होती थी, इसमें फिर आगे डाइजोनियम, डाइजोनियम सॉल्ट फॉर्मेशन होता था, डाइजोनियम सॉल्ट फॉर्मेशन। ट्वेल्थ क्लास की सबसे अच्छी।
मिल जाएगा जी, जल्दी से मिल जाएगा, क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ भी अपलोड हो जाएगा जल्दी से, ठीक है। तो N A N A two H two S O four H C L से रिएक्शन हो रही थी। अब H two S O four क्या है, H two S O four again source of H plus, H C L क्या था, again source of H plus था, तो इसमें भी आपकी सेम रिएक्शन होगी, सेम रिएक्शन होगी। यहाँ पे एन टू पॉजिटिव बनेगा, एच टू ओ इस पे अटैक करेगा और इसे निकाल देगा, सिंपल सी बात है। तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका फॉर्म होगा, that is your option number fourth is your correct answer. तो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या होगा इसमें आपका करेक्ट आंसर होगा। सिंपल सा क्वेश्चन था आपका, इजी क्वेश्चन था बहुत ज्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन था स्टीरियोकेमिस्ट्री से। तो देखो स्टीरियोकेमिस्ट्री में जब भी आपको आंसर निकालना होगा तब हम क्या करते हैं, इस हाइड्रोजन की स्टीरियोकेमिस्ट्री, जो आगे वाला हाइड्रोजन है, ये देखो ये प्लेन दिख रहा है ना, ये बॉन्ड ब्रेक हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये बिलो द प्लेन है, पीछे ये, ये जो हाइड्रोजन है फिर ये अबव द प्लेन होगा, और ये जो सी एच थ्री होगा ये अबव द प्लेन होगा। तो यहाँ पे देखो क्या पूछा हुआ है, तो इसमें देखो इसका कॉन्फ़िगरेशन निकालते हैं तो फर्स्ट ये आएगा, सेकंड, उसके बाद थर्ड आएगा आपका ये, तो ये हो जाएगा आपका आर कॉन्फ़िगरेशन। आर चेंज होके क्या हो जाएगा, यस आ जाएगा, तो यस कॉन्फ़िगरेशन आएगा। एटलीस्ट वन का क्या होना चाहिए, यस होना चाहिए, तो ये ऑप्शन तो कैंसिल हो गया। तो आर चेंज, क्योंकि हाइड्रोजन बीटा में है ना, तो आर चेंज होके यस हो जाएगा। अब देखो इसमें, इसमें वन टू ये थ्री, फोर्थ प्रायोरिटी वाला ग्रुप बिलो में ही है तो कोई चेंजेस नहीं होंगे, तो ये क्या आ रहा है यस, तो ये भी क्या आएगा यस आएगा, तो ये वन, ये वन कार्बन है तो ये वन आएगा यस, फोर भी आएगा क्या यस, ठीक है। तो दोनों को इस केसेस में क्या आ रहा है यस यस आ रहे हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर्थ। जो बिलो वाला ग्रुप है, जो ऑलरेडी बिलो में है, तो फोर्थ प्रायोरिटी अगर आ रही है तो कोई चेंजेस नहीं होंगे। अगर बिलो फोर्थ प्रायोरिटी वाला ग्रुप अगर अबव द प्लेन में होगा तो चेंजेस करते हैं, सिंपल सी बात है इसमें, ठीक है। तो इसका आंसर फोर्थ करेक्ट बताया आपने, जिन्होंने भी बताया सब लोगों ने सही बताया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी से क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, the structure of compound having following characteristic spectroscopical data. तो आईआर की वैल्यू दे रखी है 1690, ये क्या इंडिकेट करेगा आपको, कार्बोनिल। ये कार्बोनिल है यहाँ पे, तो कार्बोनिल कौन से कौन से कंपाउंड में देख लेते हैं। देखो फर्स्ट, फर्स्ट में कार्बोनिल है, सेकंड में भी कार्बोनिल है, थर्ड में भी, फोर्थ में भी है, और सब कॉन्जुगेटेड है, तो हम किसी को भी क्लासीफाई नहीं कर सकते। तो आईआर डाटा का हमें कुछ यूज नहीं है यहाँ पे। H one N M R spectroscopy में दिया हुआ है वैल्यू, तो one point three three hydrogen triplet seven point two, इसका मतलब सी एच थ्री है आपका, इस सी एच टू के साथ क्या कर रहा है, कपलिंग कर रहा है, और इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू 1.37, और इनमें जो कपलिंग हो रही है उसकी वैल्यू 7.2। तो ऐसी वैल्यू ढूंढो अभी जो 7.2 कपलिंग कांस्टेंट दिखाती हो।
तो यहाँ पे देखो नेक्स्ट 2.4 टू हाइड्रोजन क्वार्टेट, यानी कि ये क्या करेगा, इसके साथ क्वार्टेट करेगा। 7.2 वैल्यू अगेन दी हुई है उसकी, तो इसका मतलब इसकी वैल्यू क्या आएगी, 2.41 वैल्यू आएगी, ठीक है। इसकी वैल्यू 2.41 वैल्यू आ जाएगी। इसका मतलब आपके कंपाउंड में ये स्केलेटन प्रेजेंट है। तो यहाँ पे ये प्रेजेंट है, यहाँ पे भी प्रेजेंट है, सब में ये प्रेजेंट है, तो इसमें भी कोई डिफरेंशिएशन नहीं हुआ। नेक्स्ट देखते हैं, देखो 3.2.3 से थ्री टू, 2.32 सिंगलेट है, यानी कि सी एच थ्री प्रेजेंट है आपका, या तो कीटोन के एडजसेंट में, एक्स के एडजसेंट में, या तो कीटोन के एडजसेंट में, या तो आपका क्या है, या तो आपका क्या है, आपका फिनाइल रिंग के एडजसेंट में है, ठीक है, या तो दोनों, दोनों पॉसिबिलिटी है। तो देखते हैं इससे भी कुछ डिफरेंशिएशन नहीं हो रहा है। तो 7.14 वन हाइड्रोजन ट्रिपलेट दिखा रहा है, देखो 7.14, 7.57, 7.77, 7.90, सारे वैल्यूज कहाँ से आ रहे हैं आपके, सारे वैल्यूज एरोमेटिक कंपाउंड से आ रहे हैं, यानी कि एरोमेटिक कार हाइड्रोजन से। तो ये जो सारे हाइड्रोजन से ये रेड कलर में इंडिकेट किए गए हैं, red hydrogens are aromatic hydrogens. अब देखो एरोमेटिक हाइड्रोजन जब भी आते हैं ना तब बहुत मजा आता है। कैसे, उससे मजा कैसे आता है, उससे मजा आता है आपका कपलिंग कांस्टेंट देखने में। तो कपलिंग कांस्टेंट आपको यहाँ पे देखना है। कपलिंग कांस्टेंट अगर आप देखते हो तो आपको समझ में आ जाएगा। देखो वन हाइड्रोजन ट्रिपलेट दिखा रहा है, वन हाइड्रोजन क्या कर रहा है, ट्रिपलेट दिखा रहा है। यहाँ पे नेक्स्ट वन हाइड्रोजन क्या कर रहा है, यहाँ पे ट्रिपलेट इसने दिखा है, तो नेक्स्ट वन हाइड्रोजन क्या कर रहा है, डबलेट ऑफ ट्रिपलेट दिखा रहा है, डबलेट ऑफ ट्रिपलेट दिखा रहा है J seven point seven zero three hertz. ये क्या दिखा रहा है, सेवन, मतलब ये जो हाइड्रोजन है, यहाँ पे जो हाइड्रोजन दिया हुआ है वो तो इसके साथ कर ही रहा है, बट इसके साथ भी कर रहा है, ठीक है, तो ये इसके साथ भी कर रहा है। नेक्स्ट है आपका 7.7 हर्ट्ज, यहाँ पे अगेन ये ट्रिपलेट दिखा रहा है सिर्फ, बट थ्री हर्ट्ज वाला दिखा रहा है, थ्री हर्ट्ज वाला सिर्फ ट्रिपलेट दिखा रहा है। इसका मतलब क्या है, तो ये यहाँ पे जो आपका मेटा हाइड्रोजन है, ऑर्थो कपलिंग जो होती है वो सेवन टू एट में आती है, जो मेटा कपलिंग होती है वो कहाँ आती है, टू टू थ्री में। तो ये हाइड्रोजन यहाँ पे है, ये इसके साथ, ये इसके साथ, इन दोनों के साथ क्या कर रहा है, ट्रिपलेट दिखा रहा है। ये हाइड्रोजन यहाँ पे मतलब मेटा प्रेजेंट है, यहाँ पे, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, मेटा प्रेजेंट है, तो ये इसके साथ ट्रिपलेट दिखा रहा है, तो मेटा। तो ये अगर दिखाता तो इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है आपकी सेवन, इसकी वैल्यू होती है सेवन। तो ये दोनों ऑप्शन तो गए बिल्कुल काम से, बचे सिर्फ ये दो ऑप्शंस, बचे क्या, सिर्फ ये दो ऑप्शंस बचे। अब यहाँ पे आपको देखना है <coughs> इसके साथ जो वैल्यू हो रही है, जो ट्रिपलेट दिखा रहा है, इसकी वैल्यू क्या है, इसकी 7.7, मतलब डी शील्डेड है कार्बोनिल के एडजेसेंट में, ठीक है। इसकी वैल्यू आ रही है 7.7, मतलब ये 7.7 होगा, इसकी वैल्यू डी शील्डेड है। उसके बाद वन हाइड्रोजन दिया हुआ है, वो भी दोनों के साथ कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पे ये जो हाइड्रोजन है जो दोनों के साथ कर रहा है ये फाइव सेवन और आपका आ रहा है दूसरा कौन सा है? सेवन पॉइंट नाइन ज़ीरो, दो आपके, और एक बचा आपका यहाँ पे ये जो बचा हुआ है स्टार्टिंग वाला seven point one four, seven point four four. अब इनको ध्यान से देखो, इनको ध्यान से देखने में आपको क्या समझ में आएगा। यहाँ पे जो आपके डेल्टा वैल्यूज है एनएमआर के जो डेल्टा वैल्यूज है यहाँ पे 7.90, ये कार्बोनिल के एडजस्ट वाला डी शील्डेड है, कार्बोनिल के एडजस्ट वाला क्या है अगेन डी शील्डेड है। ये क्या है आपका शील्डेड है, ये इसके साथ कपलिंग दिखा रहा है। देखो इसको, देखो इसको दो नाम वन, इसको मैंने वन दिया। जो 5.57 वाला ये ट्रिपलेट देखो 7 हर्ट्ज इसके साथ दिखा रहा है, ये देखो ये 7 हर्ट्ज इसके साथ दिखा रहा है, ये ट्रिपलेट दिखा रहा है ना। एक्चुअली क्या होता है एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी का अगर लो रिजोल्यूशन का, यानी कि उसकी अगर फ्रीक्वेंसी मेगाहर्ट्ज अगर कम होगा उसके वैल्यू एनएमआर स्पेक्ट्रोमीटर की, तो एक्चुअली उसमें क्या होता है जो बेंजीन के एडजेसेंट हाइड्रोजन होते हैं ना, ये सिमिलर कैरेक्टर दिखाते हैं, और सिमिलर कैरेक्टर दिखाने की वजह से ये क्या करते हैं ट्रिपलेट दिखाते हैं। तो ये इसके साथ और इसके साथ क्या कर रहा है ट्रिपलेट दिखा रहा है, और ये भी क्या कर रहा है, ये इनके साथ क्या कर रहा है ट्रिपलेट दिखा रहा है, due to low resolution of NMR spectrometer. ठीक है, तो आपका ये आएगा 7.14, ये आएगा ये वैल्यू। अब यहाँ पे ये क्यों नहीं बताया, अब देखो ये जो आपका 2.32 वैल्यू दी हुई थी और आपकी ये जो वैल्यू दी हुई थी, इन दोनों में अगर आप देखोगे, इन दोनों में अगर आप देखोगे तो इसकी वैल्यू क्या आती है 2.32 आती है, इसकी वैल्यू 2.2.5 नियरली इक्वल टू 2.5 आती है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इस वैल्यू से हमने क्या किया है, इसको डिफरेंशिएट किया है इन दोनों में, तो इन दोनों में डिफरेंशिएट होगा ये, और आपका फाइनल आंसर हो जाएगा फर्स्ट। फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। दोनों में क्या हो रहा है आपका डिफरेंशिएशन हो रहा है। ठीक है, तो इसके, इसके आंसर हमने निकाल लिए। थ्री जो वैल्यू दी हुई थी मेटा दी हुई थी, इसलिए हमने ये दो ऑप्शन क्या कर दिए, कट कर दिए। ठीक है, इसमें दो ऑप्शन क्या कर दिए, कट कर दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो, जल्दी से लाइक कर दो तब तक, जब तक लाइक कर दो जल्दी से वीडियो को, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो जी। अभी तक जिन्होंने लाइक नहीं किया वो जल्दी से लाइक कर दो वीडियो को, जल्दी से लाइक कर दो वीडियो को। देखो क्या है question next, again interesting question. एक क्वेश्चन बहुत हमने डिस्कस किए थे, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपका, DU में ऑलरेडी आ रखा है। ये क्वेश्चन हमने डिस्कस भी किया था आपके एग्जाम में, जो प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन करवाए थे, मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस करवाए थे, उनमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आए हुए हैं। अगर आपने देखा होगा उनमें से क्या है मैक्सिमम क्वेश्चन आपके आए हुए हैं। तो एज इट इज ये क्वेश्चन भी आया हुआ था, ये एज इट इज आपके IFAS के मॉड्यूल में आपको मिल जाएगा। फर्स्ट देखो यहाँ पे कंपाउंड दिया हुआ है, ये क्या करेगा, ऑक्सीडेटिव एडिशन करेगा। ऑक्सीडेटिव एडिशन करने के बाद क्या होगा, यहाँ पे पैलेडियम टू में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस टू में, यहाँ पे पी पी फॉस्फोरस ऐसे वन टू।
ये मिथाइल। उसके बाद क्या होगा, ये आपका इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे माइग्रेट होंगे और ये यहाँ पे क्या होगा, ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इससे कंपाउंड का मैकेनिज्म कैसे होगा देख लो जरा। ये क्वेश्चन करवाया था जी, देख लेना एक बार। ये मिथाइल और यहाँ पे क्या आ जाएगा, पैलेडियम आ जाएगा। अब पैलेडियम आ जाएगा, ये कंपाउंड दिया हुआ है, ये कंपाउंड क्या करेगा, हेक रिएक्शन करेगा। हेक रिएक्शन करेगा कैसे, सी ओ टू एम ई है, तो इस हाइड्रोजन को और इस यहाँ पे क्या कर देगा, बाइंड कर देगा। अब बात ये है यहाँ पे क्या है, दो ऑप्शन दिए हुए हैं, option number first and option number fourth. तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट में क्या है, डबल बॉन्ड नहीं है, यहाँ पे डबल बॉन्ड का कोई लॉजिक नहीं ना, यहाँ पे डबल बॉन्ड कैसे आएगा, तो यहाँ पे कोई भी डबल बॉन्ड का लॉजिक नहीं है। तो उसके बाद फिर ये हेक रिएक्शन करेगा और सिंपल सा आपका प्रोडक्ट फॉर्म कर देगा। That is your option number first, that is your option number first, that is your option number first. ये आपका कंपाउंड है ऐसे, ये डबल बॉन्ड, ये मिथाइल, ये डबल बॉन्ड है और ये सी ओ टू एम ई है। तो ये क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा, करेक्ट होगा। That is your option number first is correct. तो ये सिंपल सा मैकेनिज्म था, प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस में हमने डिस्कस किया है। आप देखो, आप क्या करो, सिंपल सी बात, अगर आपको चेक करना होगा ना कितने क्वेश्चंस आए, आप मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस एक बार जाके देखो DU के, उसके बाद आपको ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पेपर देखना, आपको समझ में आ जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा इजीली कि ये क्वेश्चन कैसे, कितने इजी है। ऑलरेडी जो पढ़ाया हुआ था उसी में से आए हुए थे। देखो, today the concentration of green house gases is very high because of concentration of green house gases ज्यादा होता है, तो ऐसे क्यों होता है? Use of refrigerator, defor deforestation, increase of combustion of oil. तो देखो जनरली ग्रीन हाउस गैसेस कौन से होते हैं, फ्लोरिनेटेड गैसेस होते हैं, fluorinated gases. CO2, CO2 large amount of gases आपके जो इवॉल्व होते हैं, ग्रीन हाउस गैसेस जो आपके इवॉल्व होते हैं, जो CO2 उसमें मेजरली आपका पार्टिसिपेट करता है, CO2, methane, methane gas होता है आपका, होता है N2O, ये सारे गैसेस होते हैं। तो आपको पता होगा रेफ्रिजरेटर में कौन से फ्लोरिनेटेड गैसेस होते हैं, तो रेफ्रिजरेटर में आ गया। Increase in combustion and oil, combustion and oil जब इंक्रीज होता है तब क्या होता है, CO2 and methyl वहां से इवॉल्व होता है। डिफॉरेस्टेशन में भी CO2 इवॉल्व होता है। इसका मतलब क्या है, इन सब का मतलब है कि यूजर रेफ्रिजरेटर भी आपका क्या कर रहा है, आपका कॉन्सेंट्रेशन हाई कर रहा है ग्रीन हाउस गैसेस में। सारे क्या है आपके करेक्ट है यहाँ पे। यूज ऑफ रेफ्रिजरेटर, डिफॉरेस्टेशन में भी क्या होता है आपका CO2 कम होना, कम हो जाता है।
उसके बाद increase in combustion of oil जिसमें भी CO2 और मीथेन जनरेट होता है आपका, तो इसीलिए आपका ऑल ऑफ दिस यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या है, करेक्ट है। इन सब की वजह से क्या होता है आपका, इन सब की वजह से आपका ग्रीन हाउस गैस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखो 20 अक्टूबर से नेक्स्ट बैच स्टार्ट हो रही है परिणिति, आप देख लेना एक बार, 20 अक्टूबर से आपकी नेक्स्ट बैच स्टार्ट हो रही है। Which of the following is the least basic in character, least basic पूछा है तो देखना हमेशा बेसिसिटी ऑर्डर क्या होती है, sp2, सॉरी आपको जब बेसिसिटी ऑर्डर निकालनी होगी तब जब हमेशा एक बात ध्यान रखना, जो मोर बेसिक होता है वो होता है आपका sp3, उसके बाद sp2, उसके बाद sp2, उसके बाद sp। ये क्या होता है sp3, ये ऐसी ऑर्डर होती है। ये क्या होती है लोकलाइज लोन पेयर, लोकलाइज, ये होती है डीलोकलाइज, ठीक है, लोकलाइज एंड डीलोकलाइज। अब यहाँ पे वो क्या पूछा है, सबसे ज्यादा बेसिक कौन होगा, सबसे कम बेसिक कौन होगा, तो सबसे कम बेसिक होगा, ये देखो नाइट्रोजन के लोन पेयर ये भी डीलोकलाइज कर दिए, ठीक है, इसके बाद ये भी डीलोकलाइज कर दिए। यहाँ पे आई थिंक इमिडाजोल है, ये यहाँ पे आई थिंक ये इमिडाजोल है, एक बार चेक कर लो इसको, एक बार इसे चेक करो, ये इमिडाजोल है आई थिंक। यहाँ पे नाइट्रोजन की लोन पेयर जो होती है ना वो इजीली अटैक करती है इस पे, और इजीली अटैक करने की वजह से, हाँ ये इमिडाजोल है यहाँ पे, यहाँ पे जो ये नाइट्रोजन दिया हुआ है ये इमिडाजोल है, ये इजीली अटैक कर देता है H प्लस पे। तो ये जो पीछे से धक्का मारने वाला यहाँ पे नाइट्रोजन बैठा हुआ है ना, ये इजीली इस पे अटैक करता है और इसकी बेसिसिटी इंक्रीज हो जाती है। अब sp3 की तो ज़्यादा ही होती है, मैंने बताया आपको sp3 की तो ज़्यादा ही होती है, तो इन दोनों में अगर देखोगे फर्स्ट और थ्री में तो बेसिसिटी इसकी ज़्यादा होगी, क्योंकि ये डीलोकलाइज करके इस नाइट्रोजन को अटैक करने के लिए मजबूर कर रहा है। और ये जो लोन पेयर है ये अगर देखोगे तो ये एरोमेटिक कंपाउंड, एरोमेटिक सेक्सटेट बनाने में ये क्या है, बिजी है, तो ये बिजी होने की वजह से ये क्या होगा आपका लीस्ट बेसिक होगा, ये क्या होगा आपका लीस्ट बेसिक होगा, that is your option number first, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, as it is CSIR NET से, एज इट इज क्लेडन से, CSIR NET वाले क्लेडन से उठाते हैं, ये आपके CSIR NET से उठाते हैं, ठीक है। तो ये कंपाउंड भी आपका इजीली क्वेश्चन हमने डिस्कस किया हुआ था आपके मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस में। यहाँ पे AC2O यानी कि इलेक्ट्रोफाइल है आपका यहाँ पे, तो यहाँ पे दोनों साइड से अटैक हो सकता है, तो ऑक्सीजन के साइड पे अटैक होके ऐसे ओपन होके क्लोज होके इसे निकाल दिया जा सकता है, एसिटलाइजेशन हो सकता है या नाइट्रोजन के साइड भी हो सकता है, ओपन होके क्लोज होके इसे निकाल दिया जा सकता है। और दोनों में किस पे प्रेफरेंशियल होगा, तो दोनों में नाइट्रोजन पे होगा। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में इलेक्ट्रोनिगेटिविटी अगर देखोगे आप तो किसकी ज्यादा है?
तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी आपके ऑक्सीजन की ज़्यादा है, इसीलिए वो इजीली अटैक नहीं करेगा। नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कम है इसीलिए वो इजीली अटैक करेगा, इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर थर्ड होगा आपका correct answer, that is your option number third. Okay, तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा आपका यहाँ पे अगेन करेक्ट आंसर होगा। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी मैटर करती है। Again the question from natural product, ये भी हमने उन्होंने CSIR NET से ही उठाया हुआ था क्वेश्चन बी पार्ट से। <clears throat> देखो इसमें क्या पूछा हुआ है, इसमें जस्ट मैच द पेयर पूछा हुआ है, स्ट्रक्चर पूछे हुए हैं। तो आप अगर एस्पिरिन का अगर स्ट्रक्चर पता है तो आप एस्पिरिन का स्ट्रक्चर इजीली बता सकते हो। बी का क्या है, सी का आपका सेकंड है, तो सी का आपका सेकंड यहाँ पे आ गया। ये ऑयल, ये आइबुप्रोफेन का स्ट्रक्चर होता है। अगर आपने कभी मेडिसिन ली होगी उस पर अगर देखा होगा आइबुप्रोफेन तो आपने सर्च करना चाहिए गूगल में। तो ये थोड़ा आपका नेचुरल प्रोडक्ट से क्वेश्चन था आपके एग्जाम में आया हुआ, जो आपके सिलेबस में है ड्रग केमिस्ट्री में, ठीक है। तो आपके सिलेबस जो बीएससी का सिलेबस था उससे ही ये क्वेश्चन उन्होंने उठाया हुआ था। तो ऑयल ऑफ इंटीग्रिन, तो इसका आंसर करेक्ट आंसर क्या है, तो इसका सेकंड करेक्ट आंसर हो गया। प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ था, अगेन उन्होंने रिपीट किया, ठीक है। तो ये आपका सेकंड क्या है, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते तो heterocyclic ring present in amino acid histidine. तो हिस्टिडीन अगर देखते हो तो आप ये हिस्टिडीन का स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। हिस्टिडीन जो होता है आपका कुछ ऐसे होता है। हिस्टिडीन में क्या होता है आपका इमिडाजोल रिंग प्रेजेंट होती है। तो मैंने आपको जब डिस्कशन लिया था तब भी मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको सिंपल सी बात बताई थी। क्या मैंने आपको बताया था, सारे अमीनो एसिड्स देख के जाना है, उसमें हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आने वाला है, एक क्वेश्चन उसमें आएगा ही आएगा, मैंने बोला था। फिर भी आपने अगर नहीं देखा होगा तो वो आपकी गलती फिर, ठीक है। तो हिस्टिडीन यहाँ पे पूछा हुआ था, हिस्टिडीन में एमिडो, ये जो रिंग होती है ये एमिडोजोल होती है, इमिडाजोल। पिरिडीन रिंग का कोई लेना देना नहीं, टेट्राहाइड्रोपायरल को कोई लेना देना नहीं, बस यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता था इंडोल और इमिडाजोल में, बट क्लियर बात है इमिडाजोल इसमें होता है, मैंने आपको बोला भी था, ठीक है। तो इमिडाजोल इसमें अगर ये रिंग होती है तो उसे इमिडाजोल रिंग कहते हैं। हिस्टिडीन में क्या होता है, इमिडाजोल होता है। अगली बार भी जब क्वेश्चंस आएंगे तब इसी के बेसिस पे अगेन क्वेश्चंस आने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था अगेन स्पेक्ट्रोस्कोपी से, the ratio of relative intensities of carbon signal in first order C thirteen N M R spectrum of C D three C L. क्या होगा, C D three C L से आगे रिएक्शन होगा। तो देखो क्या है, carbon signal in first order, first order पूछा हुआ है, ठीक है। तो सी डी थ्री कार्बन अगर आपका स्प्लिट होगा हाइड्रोजन के साथ वो डिकपल हो जाता है, तो सी डी थ्री के अगर साथ स्प्लिट अगर होता है तो आप two N I plus one formula apply कर दो simply. Two into N is equal to how many deuterium, deuterium की आई वैल्यू क्या होती है, I value is equal to one, तो ड्यूटेरियम कितने हैं यहाँ पे, टू है, तो two into two plus I value कितनी है, वन प्लस वन है यहाँ पे, ठीक है। तो ये one two into three, sorry ये कितने हैं, थ्री है, तो यहाँ पे थ्री करो, two into three six plus one seven, आपके सेवन लाइन्स आने वाले हैं।
सेवन लाइन्स आने वाले हैं, उसकी इंटेंसिटी भी पूछी है, ध्यान से देखना, उसकी इंटेंसिटी भी यहाँ पे पूछी हुई है। तो यहाँ पे ये कितने फोर लाइन्स, ये गलत, यहाँ पे फाइव लाइन्स, ये गलत, ये इसमें कितने one two three four five six seven, इसमें कितने one two three four five six seven. अब इसकी अगर इंटेंसिटी निकालनी है तो आपको पास्कल ट्रायंगल यूज करके काम नहीं चलेगा, पास्कल ट्रायंगल यूज करके काम नहीं चलेगा। इस पर नॉन पास्कलियन ट्रायंगल जो मैथमेटिक्स में हम पढ़ते हैं, मैथमेटिक्स में हमें सिखाया जाता है, तो n इज इक्वल टू अगर not equal to one by two होगा, n is I is equal to अगर वन होगा तो पास्कल ट्रायंगल यूज करना है आपको, नॉन पास्कल ट्रायंगल जो डिफरेंट टाइप का होता है। कैसे होता है देखो, वन टू थ्री, हम पास्कल ट्रायंगल में क्या करते हैं, one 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 two one one three three one ऐसे यूज करते हैं, वन फोर सिक्स फोर वन ऐसे यूज करते हैं। तो इसमें सेम एडिशन नहीं करनी, इसमें आपको एडिशन कैसे करनी है देखो, ये हुआ आपका पास्कल ट्रायंगल, ठीक है। ये आपको अगर ये आई की वैल्यू अगर वन बाई टू होगी तो आप इजीली इससे निकाल लोगे इंटेंसिटी, बट अगर आई की वैल्यू अगर वन होगी तो इंटेंसिटी कैसे निकालोगे देखो, तो n is equal to zero अगर होगा, n is equal to zero अगर होगा तो सिंगल लाइन आएगी आपकी ऐसे। जब आपका n is equal to zero नहीं होगा, n is equal to one होगा, तो देखो इसमें कितने लाइन्स आएंगे, तो देखो इसमें कितने हैं। आपको क्या करना है, थ्री डिजिट्स ऐड करने हैं, ये थ्री डिजिट्स क्या करने हैं, ऐड करने हैं। तो जीरो जीरो वन, इसका मतलब जीरो जीरो ये वन, उसके बाद थ्री डिजिट्स ऐड करने हैं अगेन जीरो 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 वन जीरो, तो ये आ गया zero sorry one. Again three digits आपको ऐड करने हैं, कितने हुए देख लो, कितने हुए एक बार देख लो, इसको चेक करो। सॉरी हमने पहले ये ऐड किए तो आपका ये ये वन आया, ठीक है। ये ऐड करने के बाद आपका ये वन आया। अब ये ऐड करेंगे हम तो आपका एक वन आएगा यहाँ पे, उसके बाद फिर अगेन जीरो जीरो लिख देना है। ओके, आगे देखना, समझ में आया तो मुझे बताना, ठीक है। अगेन आपको क्या करना है, ये थ्री जीरो ऐड करने हैं, यानी कि जीरो जीरो यहाँ पे लिख दिया वन। आपको क्या करना है, अगेन ये थ्री देखो, ये थ्री डिजिट्स ऐड करने, zero plus one plus one is equal to two. उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको ये थ्री डिजिट्स ऐड करने हैं, थ्री, उसके बाद आपको ये three digits two one, again zero zero लिख देना है, अगेन जीरो जीरो लिख दिया। उसके बाद देखो अगेन थ्री डिजिट्स ऐड करने हैं, कितने लाइंस हुए, one two three four five lines हुए, आपको सेवन लाइंस चाहिए। अगेन ये जीरो ऐड करो तो जीरो जीरो वन, कितने हुए, ये ऐड करो पहले, ये गलत नहीं करना है बिल्कुल भी, ये बिल्कुल भी गलत नहीं करना है। कैसे, फर्स्ट हमने क्या ऐड किया, अरे ये कहाँ, ये ज़ीरो, उसके बाद ये टू, यानी कि क्या हुआ थ्री, उसके बाद ये कितने हुए फोर, सॉरी सिक्स है, उसके बाद ये कितने हुए सेवन, उसके बाद ये कितने हुए six three one, six three one. Again आगे जैसे जैसे आएगा वैसे वैसे आपको ऐड करते जाना है। तो यहाँ पे सेवन लाइन थे तो one two three four five six seven, one two three four five six seven, तो one S two three S two six S two seven S two three. तो ये नॉन पास्कलियन ट्रायंगल होता है, इसको नॉन पास्कल ट्रायंगल बोलते हैं। इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर फोर बताया था दैट इज करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या है, करेक्ट आंसर है। आई की वैल्यू अगर यूज होगी तो ऐसे ही zero one one three digits add करने हैं, जीरो जीरो वन ऐड किया उसको लिख लो, जीरो वन जीरो ऐड किया उसको लिख लो, वन जीरो जीरो ऐड किया उसको लिख लो। तो इसमें आके आपके एन इज इक्वल टू अगर वन होगा तो आपके थ्री लाइन्स आएंगे, ऐसे चलते रहेगा, ठीक है। तो इजी ट्रिक थी सबसे। In the given reaction main product will be, यहाँ पे प्रोडक्ट पूछा है तो देखो यहाँ पे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। जनरली अगर आपके पास आपके पास अगर वन फोर एडिशन की पॉसिबिलिटी होती है, अगर आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ऐड करते हैं तो ये इस पे अटैक करता है। आर लिथियम अगर ऐड करते हो तो ये भी इस पे अटैक करता है। बट अगर आप गिलमन रिएजेंट लेते हो आर टू कॉपर लिथियम, तो ये आर माइनस जो होता है ये यहाँ पे अटैक करता है बीटा पोजीशन में। क्यों? क्योंकि ये सॉफ्ट नेचर होता है और ये कार्बन में क्या होता है, सॉफ्ट नेचर होता है, तो सॉफ्ट सॉफ्ट इंटरेक्शन होता है। यहाँ पे ये दोनों क्या होते हैं, हार्ड नेचर होता है, और यहाँ पे कार्बोनिल जो होता है हार्ड इंटरेक्शन होता है अगेन। तो ये सॉफ्ट सॉफ्ट प्रिफर करता है, इसलिए फोर पोजीशन पे एडिशन होती है। तो यहाँ पे तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दे रखा है, तो फिर यहाँ पे सेकंड आंसर आना चाहिए, बट सेकंड आंसर नहीं आएगा। तो क्यों नहीं आएगा? तो देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, कॉपर सॉल्ट। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ अगर कॉपर सॉल्ट दिया जाए तो आपका गिलमन रिएजेंट फॉर्म हो जाता है। गिलमन रिएजेंट की कंडीशन आपको अप्लाई करनी पड़ती है, ठीक है। आपको हमेशा क्या करना है, गिलमन रिएजेंट की कंडीशन अप्लाई करनी है। अब यहाँ पे गिलमन रिएजेंट की कंडीशन अप्लाई करनी मतलब मिथाइल कहाँ अटैक करेगा, तो मिथाइल आपका सिंपल सी बात है आपका बीटा पोजीशन पे अटैक करेगा। उसके बाद फिर वर्कअप हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा। उसके बाद फिर वर्कअप होके आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा, फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। This is your 65 number question. Next इसमें आगे और भी क्वेश्चन आए हुए थे जो लास्ट पोर्शन में थे।
<laughs> 84 नंबर क्वेश्चन देखो इसमें क्या पूछा हुआ था, aldehyde can be obtain by reaction of Grignard reagent. कौन से ग्रिग्नार्ड, कौन से कंपाउंड के साथ रिएक्शन करोगे तो आपको अल्डिहाइड मिलेगा। तो फर्स्ट दिया होता फॉर्मल्डिहाइड, तो फॉर्मल्डिहाइड के साथ अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन करोगे, फॉर्मल्डिहाइड क्या होता है, H C O H, H C O H होता है। आर एम जी एक्स की रिएक्शन करोगे तो इस पर अटैक करेगा, बनाएगा अल्कोहल। अरे बचपन से पढ़ते आ रहे हैं ये, ये बनाएगा अल्कोहल। नेक्स्ट है आपका इथाइल, यानी कि कंपाउंड होगा ऐसे, इथाइल इथोनेट ऐसे। तो इसमें भी अगर R M G X add करोगे, इसमें भी अगर R M G X add करोगे तो आपका क्या होगा, आर एम जी एक्स अगर ऐड करोगे, अटैक करेगा, ओपन करेगा, निकाल देगा। तो इसमें आपका फर्स्ट वन इक्विवेलेंट में आपका कीटोन फॉर्मेशन होगा, सेकेंड इक्विवेलेंट में आपका अल्कोहल फॉर्मेशन होगा टर्शरी ऐसे। थर्ड मिथाइल साइनाइड अगर लोगे तो C H three C triple bond N अगर लोगे तो आर एम जी एक्स की आपकी अगर रिएक्शन होती है तो आर माइनस क्या करेगा, आर माइनस अगेन आपका, आर माइनस अगेन आपका इस पर अटैक करेगा, वर्कअप करोगे R C double bond N H, यहाँ पे सी एच थ्री है, वर्कअप करोगे तो इसमें कीटोन फॉर्म हो जाएगा, R C double bond O C H three यानी कि कीटोन, ठीक है। फोर्थ अगर लोगे मिथाइल मिथोनेट, मिथाइल मिथोनेट का स्ट्रक्चर कैसे होता है, double bond O H C O C H three. तो अगर आर एम जी एक्स की अगर रिएक्शन करोगे, इसमें तो कहीं पे भी फॉर्म नहीं हुआ, इसका मतलब ऑप्शन नंबर फोर तो वैसे भी आ गया है। तो फिर कैसे आएगा, देखो ये अटैक करेगा, ओपन होगा, क्लोज होगा और इसे निकाल दिया जाएगा। तो यहाँ पे H C double bond O R, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, अल्डिहाइड फॉर्मेशन होगा। तो आपका जो क्वेश्चन में पूछा हुआ था कौन सा कंपाउंड ऐसे होगा जो आपका अल्डिहाइड फॉर्म करेगा, तो उसका आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ, आपका मिथाइल मिथोनेट आपका क्या होगा, कंपाउंड ऐसे होगा जो आपका अल्डिहाइड फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। तो ये आपका क्या कर रहा है, अल्डिहाइड फॉर्मेशन कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following carbon has longest half life. Longest half life मतलब क्या पूछा है क्वेश्चन में, मतलब क्वेश्चन में पूछा है आपका जो कंपाउंड है कौन सा कंपाउंड मोर स्टेबल है, तो यहाँ पे मोर स्टेबल पूछा हुआ है, तो यहाँ पे फर्स्ट आपका मोर स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि आपका जो कंपाउंड होता है इसमें एक्सेप्शनल डांसिंग रेजोनेंस होता है। यहाँ पे जो आपका ऑर्बिटल्स होते हैं ये ऑर्बिटल्स इसके इलेक्ट्रॉन्स इसे स्टेबलाइज करते हैं यहाँ से ऐसे, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे अगर आपके ऑर्बिटल्स अगर बढ़ जाए, जैसे कि थ्री मेंबर रिंग जितने बढ़ेंगे उतनी आपकी स्टेबिलिटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो ये बेंजाइलिक से भी मोर स्टेबल होता है, that is again surprising. C H two positive, इसमें क्या होता है आपके इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं यहाँ से अटैक करते हैं इजीली, और ये यहाँ से अटैक करने की वजह से क्या होता है ये इसे स्टेबलाइज करते हैं। इसे क्या कहते हैं हम, डांसिंग रेजोनेंस और सिग्मा रेजोनेंस कहते हैं। जैसे जैसे साइक्लोप्रोपिल रिंग बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ती जाती है। ऐसे वैसे स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ती जाती है। तो ये आपकी स्टेबिलिटी इंक्रीज होती जाती है इन सबसे ज़्यादा। अब यहाँ पे तो ये ट्राईफिनाइल है, बट ट्राईफिनाइल से भी ज़्यादा ये मोर स्टेबल होते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो बेनिफिट्स होते हैं, रिंग स्ट्रेन भी रिलीज होता है, रिंग स्ट्रेन रिलीज होने की वजह से आपका कंपाउंड प्रोडक्ट स्टेबल फॉर्म होता है, ठीक है। तो इसमें first is your correct answer again. Next question देखते हैं, देखो question number hundred, that is ended from the organic chemistry. Last question था आपका हंड्रेड नंबर का जो ORGANIC CHEMISTRY से था, ठीक है। देखते हैं देखो इसमें क्या होने वाला है। तो ये है आपकी सी डी आर यानी कि सी एमिशन डेंटेस्टेड रीअरेंजमेंट। क्या है आपकी सी एमिशन डेंटेस्टेड रीअरेंजमेंट कैसे होगा? आपने ये कंडीशन पढ़ी होगी, कब पढ़ी होगी ये कंडीशन आपने? C H C L three aqueous N A O H, C H C L three aqueous N A O H, आपने रिमर-टीमन रिएक्शन पढ़ी होगी तब आपको ये कंडीशन पढ़ने में आई होगी। इसमें क्या होता है, ये C L C L C L O H minus क्या करता है, इस पर अटैक करता है, अनायन फॉर्मेशन करता है, तो ये बन जाता है आपका सी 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 एल, ये निकल जाता है यहाँ पे अनायन, तो ये C C L two di radical, तो C C L two di radical formation होता है। और C C L two di radical formation होने की वजह से इसको हम कार्बिन भी कहते हैं, ठीक है, डाई रेडिकल स्पेसिस को हम कार्बिन कहते हैं। तो ये कार्बिन फॉर्मेशन होता है सी सी एल टू कार्बिन। तो ये दो ऑप्शन तो यहाँ पे कट हो चुके हैं आपके, ये दो ही ऑप्शन बचे। अब इसमें ये कार्बिन रिएक्शन क्या करती है, इंडोल जो आपकी रिंग है इसके साथ रिएक्शन दिखाती है, इसके साथ रिएक्शन दिखाती है। कैसे दिखाएगी देखो रिएक्शन, आपके पास रिंग है इंडोल, C H three C H three, तो ये सी सी एल टू क्या करेगा, इसके साथ रिएक्शन दिखाएगा ऐसे, और आपका प्रोडक्ट फॉर्म करेगा कुछ ऐसे, सी एल सी एल, यहाँ पे मिथाइल, यहाँ पे मिथाइल, जिसको मैं ब्लैक कलर में इंडिकेट कर रहा हूँ अभी ऐसे। अब इसमें क्या होगा, अब इसमें ये जो थ्री मेंबर रिंग बन जाती है, फाइव थ्री मेंबर रिंग का कॉम्बिनेशन, तो इसमें ये नाइट्रोजन डिलोकलाइज करता है, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। देखना ध्यान से, ये नाइट्रोजन डिलोकलाइज करती है लोन पेयर, यहाँ से यहाँ, ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स ब्रेक हो गए, यहाँ से यहाँ इलेक्ट्रॉन आते हैं और ये क्लोरीन निकल जाता है। तो ये क्लोरीन निकलने के बाद क्या होगा देखो जरा, ये क्लोरीन निकलने के बाद आपका कंपाउंड फॉर्म होगा, देखो ऐसे। क्यों सिक्स मेंबर रिंग बनाई मैंने, देखो यहाँ पे one two three numbering check करना, फोर फाइव और सिक्स। तो वन और सिक्स मेंबर में क्या बन रहा है, वन और सिक्स में क्या हो रहा है, डबल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, तो डबल बॉन्ड फॉर्म हुआ। फोर और फाइव में डबल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, फोर और फाइव में डबल बॉन्ड फॉर्म हुआ। अब देखो फोर पे क्या है, मैंने ब्लैक कलर में आपका मिथाइल लिखा है, यहाँ पे फोर्थ पोजीशन पे मैंने ब्लैक कलर में मिथाइल लिखा है, तो मैं एज इट इज लिख रहा हूँ। देखो फोर्थ पोजीशन पे, सिक्स पोजीशन पे भी मिथाइल लिखा हुआ है। यहाँ पे दो क्लोरीन थे, दो में से एक क्लोरीन निकल गया और यहाँ पे एक क्लोरीन बचा, तो इसी को कहते हैं हम सियामेशियन डेंस्टेट रीअरेंजमेंट। क्या कहते हैं, सियामेशियन डेंस्टेट रीअरेंजमेंट, सी डी आर से हम उसे याद रखते हैं, ठीक है। तो सियामेशियन डेंस्टेट रीअरेंजमेंट का एक क्वेश्चन, एबनॉर्मल रिमर्टिमन रिएक्शन आप कह सकते हो, सियामेशियन डेंस्टेट रीअरेंजमेंट यहाँ पे होती है। और आपका क्लोरीन कहाँ आ रहा है, one two three four five six, तो क्लोरीन कहाँ पे आ रहा है आपका, तो क्लोरीन आ रहा है आपका फोर्थ पोजीशन पे, यानी कि यहाँ पे फिफ्थ पोजीशन पे, ठीक है। तो फिफ्थ पोजीशन पे आपका क्लोरीन आ रहा है और यहाँ पे जो दिया हुआ है फिफ्थ पोजीशन पे ही आपको क्लोरीन दिया हुआ है, that is your option number fourth, ठीक है। तो ये था आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट। तो DU 2020 की दिल्ली यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट 2020 की हमने क्या किया है, पूरा डिस्कशन किया है डिटेल में। कोई भी अगर डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको अगर किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत होगी तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या आप लाइक कर सकते हो। वैसे तो आपको दोनों ही करना है, कमेंट्स भी करने हैं, लाइक भी करने हैं। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा जल्दी से उनको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को। वहाँ पे बेल आइकॉन होगा एक, एक वहाँ पे बेल आइकॉन होगा, ठीक है। वो बेल आइकॉन को क्या करना है, बटन दबा देना है आपको यहाँ पे, तो आपको क्या होगा, नोटिफिकेशन आएंगे अगली बार, ठीक है। तो आपको नोटिफिकेशन आनी चाहिए। और जितना ज़्यादा दोस्तों से शेयर कर सकते हो, जितना ज़्यादा आप फैला सकते हो इस वीडियो को फैला दो। सारे सॉल्यूशंस डिटेल में डिस्कस किए हुए हैं, जिन्होंने कुछ आ, डिस्क कुछ क्वेश्चंस के आंसर थोड़े रॉन्ग दिए हुए थे, वो भी हमने डिस्कस किए, तो वो भी चैलेंजिंग क्वेश्चन है, वो चैलेंज करेंगे अभी, ठीक है। अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्दी से चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है। Thank you.